हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर सबका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड B.ED की सबसे बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है, जिस बुक का नाम है झारखंड B.ED संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2023। ठीक है, इस बुक के खासियत यह है दोस्तों कि इसमें लगभग 2000 से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि व्याख्यात्मक रूप से सोल्व किया गया है और इसमें पिछले दो सालों का सोल्व पेपर इस बुक में ऑलरेडी दिया हुआ है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि झारखंड B.ED प्रतियोगिता परीक्षा में सामान्य Hindi से पंद्रह प्रश्न आते हैं और जनरल English से पंद्रह प्रश्न आते हैं और शिक्षण अभियोक्ता से चालीस प्रश्न जबकि तार्किक योग्यता से तीस प्रश्न आते हैं। तो इन सारे सिलेबस के बारे में इस बुक में कंप्लीटली डिस्कस किया गया है। यदि आप इस बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस बुक का ऑर्डर दोनों माध्यम यानी कि FLIPKART और AMAZON दोनों पर उपलब्ध है। इस बुक का लिंक DESCRIPTION में दिया गया है या हमारे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर से आप भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पास ऑलरेडी दिया गया है। तो
हेलो दोस्तों, jsscpariksha और जेपीएससी परीक्षा में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग jharkhandsamanyagyan के अगले अध्याय के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिस अध्याय का नाम है दोस्तों 1947 से राज्य में आर्थिक विकास। ठीक है, हम लोग इस चैप्टर में मेनली आठ टॉपिकों के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिनमें से पहला है झारखंड की जो भौगोलिक स्थिति है उसके बारे में, दूसरा है झारखंड की जलवायु के बारे में, तीसरा है झारखंड की प्रमुख नदियां के बारे में, फोर नंबर पर है प्रमुख जलप्रपात, झील और बांध से संबंधित, पाँचवें नंबर का टॉपिक रहेगा नदी घाटी परियोजनाओं के बारे में, छठे नंबर का टॉपिक है झारखंड की सतही मिट्टी के बारे में, सातवें नंबर का है खान एवं खनिज के बारे में और आठवें नंबर का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा परिवहन एवं संचार से संबंधित। तो चलिए हम लोग दोस्तों झारखंड की जो भौगोलिक स्थिति टॉपिक है जो पहला नंबर का, उससे आरंभ करते हैं। देखिए, झारखंड 24 जिलों से मिलकर बना है। यह भारत का 28वां राज्य है। ठीक है, इसकी भौगोलिक स्थिति निम्न प्रकार के हैं। ठीक है, देखिए झारखंड उत्तरी गोलार्ध में 21 डिग्री अंठावन मिनट से 25 डिग्री 18 मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। इसका देशांतरीय विस्तार तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्व के बीच में स्थित है। इसका क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, इसकी पूर्व सीमा पर पश्चिम बंगाल, पश्चिम सीमा पर छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश और उत्तरी सीमा पर बिहार तथा दक्षिणी सीमा पर उड़ीसा स्थित है। ठीक है, देखिए आगे है कि झारखंड की जनसंख्या 2011 की जनगणना के अनुसार बत्तीस, यहाँ पास देखते हैं कि तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है। ठीक है, वंस अगेन तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है। ठीक है, उन्नीसवीं शताब्दी से पहले झारखंड बंगाल का हिस्सा था। एक अप्रैल 1912 को यह अलग होकर बिहार में आया।
ठीक, बिहार में भी इसका भौगोलिक स्थिति में परिवर्तन हुई। सन 1936 में बिहार से पृथक होकर उड़ीसा राज्य बना और सन 1948 में सरायकेला खरसावां को सम्मिलित किया गया। सन उन्नीस सौ तिरपन में पुनर्गठन आयोग ने इसके 5,573 किलोमीटर भूभाग को बंगाल में मिला दिया। इस प्रकार तीन बार विभाजन के बाद बिहार का कुल क्षेत्रफल एक लाख चौहत्तर हजार अड़तीस वर्ग किलोमीटर रह गया। इसमें उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल के रूप में झारखंड राज्य अलग हुआ। ठीक है, देखिए जनसंख्या की दृष्टि से भारत की कुल भूमि आ, कुल जनसंख्या का दो दशमलव सात दो प्रतिशत झारखंड का जनसंख्या निवास करती है। इस आधार पर यहाँ का जनसंख्या घनत्व 414 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। देखिए कल जो हम लोग टॉपिक पढ़े थे कि झारखंड के जमीन संबंधित कानून, वो बहुत ही बोरिंग टाइप का उसका रिवीजन था, लेकिन आज का जो यह टॉपिक है ये बहुत ही इंजॉयमेंट टाइप का होगा। ठीक है, क्योंकि हम लोग इसको बार बार पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, देखिए भूगर्भिक संरचना के बारे में, तो झारखंड क्षेत्र अति प्राचीन संरचना गोंडवाना भूखंड का उत्तरी पूर्व क्षेत्र है। यह क्षेत्र एक लंबे भूगर्भिक काल में अनेक भूगर्भिक हलचलों एवं परिवर्तनों को देखता रहा। इन परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप ही यहाँ अनेक युगों की विविधता चट्टानों और खनिजों में मिलती है। झारखंड के भूगर्भिक निर्माण के प्रमुख चरण इस प्रकार से हैं। पहला चरण है प्राचीन युग का आर्कियन निर्माण, दूसरा नवीन आग्नेय निर्माण, तीसरा विंध्य युगीन निर्माण, चौथा गोंडवाना युगीन निर्माण, पांचवा राजमहल ट्रैप, छठा तृतीय कल्प के निर्माण, सातवां लेटेराइट निर्माण और आठवां नवीन जलोढ़ निक्षेप का निर्माण। देखिए आगे इसके बाद की झारखंड के भूगर्भिक निर्माण के उपरोक्त चरणों का विश्लेषण निम्नवत किया गया है। झारखंड क्षेत्र के आधार का निर्माण आर्कियन युग की प्राचीनतम शैलों अथवा चट्टानों से हुआ है। इसमें ग्रेनाइट, नीस और शिस्ट प्रमुख है। इस पठार के 90 प्रतिशत भाग पर इन्हीं चट्टानों का विस्तार है। अन्य प्रमुख चट्टानों में जो शेष 10 प्रतिशत पाई जाती है वे गोंडवाना युग की परतदार कोयला प्रधान चट्टानें और विंध्य युग की बलुआ पत्थर एवं चूना पत्थर प्रधान चट्टानें, राजमहल ट्रैप, लेटेराइट निर्माण, बॉक्साइट और नदियों द्वारा निक्षेपित जलोढ़ प्रमुख है।
आर्कियन युग की चट्टानें मुख्यतः दो वर्गों में विभाजित की जाती है। प्रथम जो है वो कायांतरित परतदार चट्टान के रूप में अथवा धारवाड़ क्रम की चट्टानें तथा द्वितीय विस्तृत भाग को घेरने वाली आग्नेय चट्टानें। प्रथम वर्ग की धारवाड़ युगीन परतदार चट्टानें कोल्हाल क्रम के रूप में पठार के दक्षिणी क्षेत्र में अर्थात सिंहभूम में पाई जाती है। इन चट्टानों में लौह अंश की प्रमुखता के कारण इन्हें लौह क्रम भी कहा जाता है। धारवाड़ युगीन की चट्टानों का दूसरा विस्तार गया यानी कि बिहार तथा हजारीबाग से मुंगेर तक है। इस युग की संरचना में लोहा, मैंगनीज, तांबा, कायनाइट, क्रोमियम जैसे बहुमूल्य खनिज दक्षिण भाग में तथा अभ्रक, चीनी मिट्टी, बेसाल्ट और चूना पत्थर जैसे अधात्विक खनिज उत्तरी क्षेत्र में पाए जाते हैं। आगे इसके बाद की दूसरे वर्ग के अंतर्गत इस युग की आग्नेय चट्टाने चट्टानें हैं। आग्नेय चट्टानों की रंध्रों में खासकर सिंहभूम क्षेत्र में क्रोमाइट और एस्बेस्टस के निक्षेप मिलते हैं। इसी काल में परिवर्तन निर्माणकारी हलचलों का प्रभाव यहाँ पड़ा, जिसके फलस्वरूप परतों में वलन और भ्रंश हुए, जिनसे छोटी छोटी पहाड़ियों का निर्माण हुआ। इन पहाड़ियों का कालांतर में अपरदन होता रहा। इसी दौरान दालमा और धनजोरी क्षेत्र में लावा का उद्गार हुआ, जिसमें समतल प्राय ग्रेनाइट, नीस और पेनीप्लेन पर लावा का जमाव हो गया। यह लावा वलित के रूप में पाया जाता है। रोहतास पठार का दक्षिणी भाग, जिसमें पलामू व गढ़वा जिले के कुछ भाग आते हैं, इसके परतदार चट्टानों में बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, क्वार्ट्जाइट और डोलोमाइट की प्रधानता है। गोंडवाना युगीन चट्टानों की प्रधानता दामोदर घाटी और औरंगा घाटी में है। पठारी भाग के विस्तृत कोयला निक्षेप इन्हीं चट्टानों में पाए जाते हैं। उच्च कोटि के कोयले निक्षेपों के कारण पठार का महत्व काफी बढ़ जाता है। गोंडवाना तलछटों का निक्षेपण जिन क्षेत्रों में हुआ है उनमें सबसे विशाल क्षेत्र दामोदर नदी घाटी क्षेत्र है। यह हर्सियन परिवर्तन काल की भ्रंश घाटी का क्षेत्र है। दामोदर घाटी में निरंतर तलछटों के निक्षेपण के कारण ट्रियासिक कल्प तक 5000 फीट मोटी परत के रूप में मध्य गोंडवाना या महादेव श्रृंखला का निर्माण हुआ। छोटा नागपुर पठार के पश्चिमी भाग की उच्च भूमि को पाट क्षेत्र कहा जाता है। ठीक है, यह पश्चिमी भाग रांची वर्तमान लोहरदगा से लेकर दक्षिणी पलामू जिले तक फैला है। इसमें उत्पन्न लेटेराइट से अपरदन क्रिया के फलस्वरूप बॉक्साइट का निक्षेप हुआ है। पठारी भाग में लेटेराइट का निक्षेप ऊंचे स्थलीय भागों में पाया जाता है। राजमहल के पहाड़ी क्षेत्रों में राजमहल ट्रैप का उद्भव हिमालय उत्थान से पूर्व की घटना है। जलोढ़ मिट्टी के निक्षेप कुछ सीमित क्षेत्रों में है।
जैसे राजमहल के पूर्वी भाग, सोन घाटी, सोन रेखा की निचली घाटी और पठार के उत्तरी छोर पर पाए जाते हैं। झारखंड में कुडप्पा क्रम के चट्टानों का न पाया जाना यह सिद्ध करता है कि यह क्षेत्र हमेशा समुद्र तल से ऊपर रहा है। आगे है संरचनात्मक विकास एवं शैल्य संस्तरण के बारे में। देखिए, यह उल्लेखनीय है कि प्रायद्वीपीय क्षेत्र संपूर्ण भारत में एक स्थिर पठार के रूप में है। झारखंड का पठारी भूभाग इसके उत्तर पूर्वी छोर का एक अंश है। यह भूभाग क्रिस्टलीय और रूपांतरित चट्टानों से निर्मित है। पठार के प्रारंभिक संरचनात्मक आधार स्तर जिस पर धारवाड़ चट्टानों का निर्माण हुआ था, इस प्रकार रूपांतरित हो चुकी है कि उनमें मूल रूप को पहचानना कठिन हो गया है। आर्कियन की चट्टानों को छोड़कर अन्य काल की चट्टानें अधिकांशतः क्षैतिज ही पाई जाती है। आर्कियन काल के बाद इस क्षेत्र में गोंडवाना शैल संघ के निक्षेपण, दक्कन ट्रैप ज्वालामुखी सक्रियता का प्रभाव या क्रिस्टेशियस काल में या उसके बाद गोंडवाना लैंड के विघटन के साथ टर्शियरी काल में हलचल के बाद और कोई विवर्तनिक या संरचना में हलचल में नहीं हुआ है। झारखंड के उत्तरी और मध्यवर्ती तथा दक्षिणी पूर्वी भागों में स्थित अवशिष्ट पहाड़ियों प्री कैम्ब्रियन कालीन पर्वत हैं। देखिए, पूर्व कैम्ब्रियन यानी कि आद्य महाकल्प के बारे में। देखिए, इस कल्प की चट्टानें जीवाश्म रहित है। इस महाकल्प को दो भागों में विभाजित किया जाता है, प्रोटोजोइक समूह और आर्कियन समूह। आर्कियन समूह की चट्टानें को आधार जटिल समूह या मूल शैल समूह कहा जाता है। इनकी उत्पत्ति के संबंध में अनेक विचारधाराएं हैं। संरचनात्मक विक्षोभ, अभिवर्तन और आग्नेय सक्रियता के कारण इनमें रूपांतरण हुआ है। झारखंड क्षेत्र में इस समूह का वर्गीकरण इस प्रकार है, जैसे नए डोलोराइट, आर्कियनिज और ग्रेनोफायर एवं सोडा ग्रेनाइट और चक्रधरपुर शैल और छोटा नागपुर शैल और अत्यल्प सिविल शैल और ग्रेबो शैल और अर्थनोसाइट और कोल्हान संघ और दालमा और धनोगोरी लावा और धनजोरी बलुआ पत्थर व काग्लोमरेट इसमें इत्यादि शामिल है। इसके अलावा लौह अयस्क संघ के अंतर्गत झारखंड में शामिल हैं सिंहभूम ग्रेनाइट यानी कि ऊपरी शैल बलुआ पत्थर और ज्वालामुखी शैल और पट्टी हेमेटाइट या क्वार्ट्जाइट निम्न शैल या लावा प्रभाव या बलुआ पत्थर या काल्मोरेट। देखिए आगे इसके बाद पूर्ववर्ती रूपांतरित चट्टानों के बारे में, तो इन आधारभूत समूहों में अभ्रक, कोल, कोलोराइट, क्वार्ट्जाइट, सिस्ट और हार्नब्लेड आदि पाए जाते हैं। ये सभी लौह अयस्क संघ के निक्षेपण के पूर्व वलित एवं अपरदित हो चुके हैं। इस चट्टान समूह के ऊपर विषम विन्यास पाया जाता है। इसके ऊपर अयस्क निक्षेप पाया जाता है। संपूर्ण छोटा नागपुर में यह मेगमेटाइटीकरण के कारण अवरखी सिल्ट शिष्ट शैलों में परिवर्तित हो गया। चक्रधरपुर शैल इन्हीं के भाग हैं। इसके आगे इसके आगे की अल्प सिलिक शैल के बारे में देखिए, यह दक्षिण सिंहभूम में परिवर्तित पेरिडोटाइट के रूप में मिलता है। चाईबासा के निकट सेस्टोनाइट जैसे अल्प सिलिक चट्टानों के साथ क्रोमोमाइट का निक्षेप पाया जाता है। छोटा नागपुर शैल सिंहभूम और गंगपुर के उत्तर में विस्तृत शैल चट्टानें छोटा नागपुर शैल के नाम से जानी जाती है। इसमें क्वार्ट्ज और माइक्रो क्लिनिकल और बायोटाइट आदि खनिज पाए जाते हैं। सिंहभूम ग्रेनाइट यह बैथोलिक बैथोलिथिक आकार में सैकड़ों वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। इसमें बायोटाइट और ग्रेनोडायोराइट से लेकर एडामेलाइट और ट्रेजोमाइट तथा हल्के रंग के ग्रेनाइट पाए जाते हैं। इसमें आगे है नए डेले राइट के बारे में। देखिए, यह सिंहभूम में पाया जाता है और 700 मीटर तक मोटा होता है। ये डोलाराइट चट्टानें हैं, लेकिन कहीं-कहीं अन्य चट्टानों भी बन गई है। इनका विस्तार मुख्यतः उत्तर और उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम दिशा में है। झारखंड के उत्तर पश्चिम भाग में सीमा का निर्धारण करती सोन नदी घाटी का कुछ क्षेत्र शामिल है। यहाँ भी आर्कियन समूह की उपस्थिति पाई जाती है। ये शिष्ट चट्टानें हैं, इन्हें दो भागों में रखा गया है। निचले अगोरी समूह में स्लेट क्लोराइट और शिष्ट क्वार्ट्जाइट और जैस्पर चूना पत्थर आदि, जबकि ऊपरी समूह में आ, स्लेट ग्रेनाइट आदि प्रमुख हैं। इसी कल्प में झारखंड के दक्षिणी क्षेत्र में आ, समपनति या समभिनति और भूसंचलन, लावा निरुसरण और अंतर्वर्धन तथा अवसादन की जो घटनाएं घटी उनकी छाप आज भी सुरक्षित है। इस संदर्भ में आर्कियन युगीन महास्कंधी एवं सिंहभूम आर्कनिज ग्रेनाइट, दालमा तथा धनजोरी लावा विशेष रूप में उल्लेखनीय है। आगे है कडप्पा क्षेत्रीय झारखंड श्रेणी झारखंड क्षेत्र में कोल्हान संघ के नाम से जानी जाती है। यह दक्षिणी सिंहभूम एवं क्योंझर यानी कि उड़ीसा जिले, जो कि उड़ीसा का जिला है क्योंझर जिले के उत्तरी क्षेत्र में लौह अयस्क संघ के ऊपर विषम विन्यास के साथ अवस्थित है। यह संघ या श्रेणी कालोमरेट, काग्लोमरेट या शैल या बलुआ पत्थर के साथ मिलता है। विंध्यन श्रेणी का विकास झारखंड के उत्तरी पश्चिमी सोन क्षेत्र में संबंधित है, लेकिन यह स्पष्टतः झारखंड की सीमा से लगभग 30 किलोमीटर आगे डेहरी ओनसोन क्षेत्र में अमझरिया के बीजागढ़ शैलों में अवसादी पायराइट के रूप में पाया जाता है। सोन घाटी क्षेत्र में सेमरी श्रेणी के नाम से प्रसिद्ध रोहतास समूह 120 से लेकर के 150 मीटर मोटे चूने पत्थर और शैलों के स्तर के रूप में निरूपित है। आगे है इसके बाद की पूरा जीव महाकल्प के बारे में, इसको बोलते हैं कैम्ब्रियन काल से पर्मियम काल तक। ठीक है, देखिए कैम्ब्रियन काल से लेकर पर्मियन काल तक छह कल्प हैं। इनमें कैम्ब्रियन सबसे प्राचीन है। पूरा जीव महाकल्प के संपूर्ण भारत में या विश्व में दो भाग मिलते हैं। कैम्ब्रियन से मध्य कार्बनीफेरस का निचला स्तर और ऊपरी कार्बनीफेरस से पर्मियम काल तक का ऊपरी स्तर झारखंड में। इस महाकल्प के तहत एक महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि कैम्ब्रियन काल से लेकर पर्मियन काल तक यह क्षेत्र न केवल समुद्र तल से ऊपर रहा बल्कि यह किसी व्यापक विवर्तनिक घटनाओं से भी मुक्त रहा। ऊपरी कार्बनीफेरस से पर्मियन कल्प में छोटा नागपुर पठार के मध्यवर्ती भाग में भ्रंश घाटी की रचना हुई। इसमें दामोदर नदी का विस्तार हुआ। इस भ्रंश घाटी और अन्य बेसिनों में गोंडवाना युगीन अवसादन की एक लंबी प्रक्रिया चली। इन्हीं अवसादी शैलों में स्तरों में कोयला पाया जाता है। इस प्रकार गोंडवाना महाकल्प की काल ऊपरी काल कार्बनिक कल्प से ट्रियासिक कल्प तक माना जाता है। यह केवल गोंडवाना अवसादों का समूह माना जाता है, लेकिन भौगोलिक विस्तार और निक्षेपण के समय की व्यापकता को देखते हुए अब इसे महासंघ की मान्यता दी गई है। झारखंड में केवल दामोदर घाटी के भ्रंश क्षेत्र का क्रम पाया जाता है। गोंडवाना में तालचीर और दामोदर संघ है। ऊपरी गोंडवाना में महादेव संघ और निचला स्तर पंचेत श्रेणी है। आगे है तालचीर संघ के बारे में देखिए। गोंडवाना महासंघ का यह सबसे निचला समूह है। यह उन सभी स्थानों में पाया जाता है जहां निचला गोंडवाना महासंघ का विस्तार हुआ। इनका नाम उड़ीसा यानी कि ओडिशा के तालचीर नामक स्थान पर आधारित है। इसके ऊपर हरे रंग के शैल तथा बलुआ पत्थर पाए जाते हैं जो 100 से 125 मीटर मोटे हैं। आगे है दामोदर संघ के बारे में देखिए। तालचीर संघ के ऊपर कोयले के स्तरों से युक्त चट्टानों की मोटी श्रृंखला मिलती है जो दामोदर संघ कहलाती है। इसे चार समूह में विभाजित किया गया है। पहला है करह रबारी, दूसरा है बराकर, तीसरा है अनु अनुत्पादक लौह प्रस्तर, चौथा है रानीगंज समूह के बारे में। देखिए जो आ, करह कहर बारी जो समूह है वो दामोदर घाटी में विकसित हुआ है। ठीक है, यह समूह गिरिडीह कोयला क्षेत्र में तालचीर श्रेणी से अलग होती हुई दिखाई देती है। ठीक है, इसमें 60 से 120 मीटर मोटी ग्रिट, बलुआ पत्थर, शैल आदि पाए जाते हैं। बराकर समूह का नाम बराकर नदी पर आधारित है। यह समूह गोंडवाना महासंघ का सर्वाधिक प्रमुख कोयला समूह है, क्षेत्र है। यहाँ 750 मीटर मोटे सफ़ेद या भूरे रंग के बलुआ पत्थर पाए जाते हैं। इन्हीं परतों के बीच कोयले की परतें भी पाई जाती है। झरिया कोयला क्षेत्र में ऐसी परतें पाई जाती है। अनुत्पादक लौह प्रस्तर समूह बराकर और रानीगंज समूह में स्थित है। यहाँ 420 मीटर मोटे बलुआ पत्थरों का जमाव पाया जाता है, लेकिन यहाँ कोयले के स्तर नहीं मिलते, इसलिए इसे अनुत्पादक शैल समूहों के नाम से जाना जाता है। यहाँ कई स्थानों पर लिमोनाइट उपस्थित है। इस्पात कारखानों में इसका प्रयोग अयस्क के रूप में किया जाता है। रानीगंज समूहों की स्थिति इन्हीं अनुत्पादक लौह प्रस्तर समूहों के ऊपर है। यहाँ 1000 मीटर मोटी कोयले की परतों का समूह है। सबसे अधिक विकास रानीगंज में ही होने के कारण इस समूह का नाम रानीगंज समूह पड़ गया। इसमें पाए जाने वाले बलुआ पत्थर बराकर समूह के बलुआ पत्थरों की तुलना में महीन कणों वाले हैं। बराकर कोयला संस्तरों की तुलना में महीन कणों वाला है। बराकर कोयला संस्तरों की तुलना में रानीगंज समूह के कोयला स्तरों में वाष्पशीलता एवं नमी की मात्रा कम पाई जाती है। आगे है महादेव संघ के बारे में देखिए। महादेव संघ के निचले स्तर पर पंचेत समूह का जमाव है। इस समूह के निर्माण के साथ ही निचले और मध्यवर्ती गोंडवाना महाकल्प की सीमा खत्म हो जाती है। इसके ऊपरी गोंडवाना महासंघ के शैलों का निक्षेपण हुआ है। पंचेत समूह 450 से 600 मीटर मोटे बलुआ पत्थरों के एक ऐसे संस्तरों का नाम है जो रानीगंज के दक्षिण में रानीगंज समूह के ऊपर विकसित हुआ है। आगे है मध्यजीवी महाकल्प के बारे में। इस महाकल्प के तीन कल्प हैं। सबसे प्रा, प्रारंभिक काल ट्रियासिक है, मध्य काल को जुरासिक और अंतिम काल को क्रीटेशियस कहते हैं। ट्रियासिक कल्प में ऊपरी गोंडवाना के स्तर पाए जाते हैं। यह महादेव और राजमहल तथा पंचेत श्रेणी के ऊपर में पाए जाते हैं। रानीगंज में पंचेत श्रेणी के निचले भाग में हरे और भूरे रंग के बलुआ पत्थर तथा अबरखी और बलुआ पत्थर पाए जाते हैं। इसके समान समूहों का विकास औरंगाबाद और बोकारो कोयला क्षेत्र में हुआ है। जुरासिक कल्प में गोंडवाना क्षेत्र में गोंडवाना समूह का निक्षेपण जारी रहा है। गोंडवाना समूह के ऊपर अवस्थित राजमहल समुदाय के पा, पादपाश्मों के आधार पर साहनों ने उन्हें जुरासिक काल के समतुल्य माना है। ठीक है, डॉक्टर अस्पैथ के मत में यह निम्न क्रिस्टेशियस युगीन है। जुरासिक कल्प में ही राजमहल क्षेत्र लावा निस्सरण से प्रभावित हुआ। इसके परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र में ग्रेनाइट का अपर्दित धरातल तथा गोंडवाना के अवसादी बेसिन लावा की परत से ढक गए। और क्रिस्टेशियस काल का अंतिम चरण आग्नेय गतिविधियों का काल था। बुंदेलखंड और झारखंड के बॉक्साइट और लेटेराइट पहाड़ियाँ डेक्कन ट्रैप का ही प्रमाण प्रस्तुत करती है। कुछ विद्वानों की मान्यता है कि क्रिस्टेशियस काल में रांची पठार के पश्चिमी भाग में स्थानीय रूप से लावा प्रवाह उत्पन्न हुआ था। इस परिकल्पना के आधार पर राजमहल ट्रैप को डेक्कन ट्रैप के समान ही बताया गया है।
अतः राजमहल ट्रैप जुरासिक काल का रूप है, जबकि पश्चिमी रांची या पाट क्षेत्र का ट्रैप क्रिस्टेशियस काल का है। आगे है नूतन जीवी महाकल्प के बारे में। देखिए, नूतन जीवी महाकल्प मध्यवर्ती महाकल्प की समाप्ति के बाद आया। इस कल्प के प्रारंभ में पृथ्वी से विशालकाय जीवों का समापन हो गया। वनस्पतियों में भी इस प्रकार जिम्नोस्पर्म और साइकाडोफाइट लुप्त विलुप्त हो गए। उनके स्थान पर एंजियोस्पर्म पाए जाने लगे। इस महाकल्प में स्तनधारियों और ख़ास तौर पर मनुष्यों की उत्पत्ति की विशेष घटना घटित हुई। यही कारण है कि इस कल्प को नूतन जीवी महाकल्प के नाम से पुकारा जाता है। इस महाकल्प के शैलों में जीवित जातियों के जीवाश्म पाए जाते हैं। इस महाकल्प का प्रारंभ पैलियोसीन युग में हुआ हुआ होगा। झारखंड में संरचनात्मक विकास की प्रक्रिया तृतीय कल्प की विवर्तनिक प्रक्रियाओं द्वारा पूरी होती है। इसके लिए हिमालय के क्रमिक उत्थान को जिम्मेदार समझा गया है। द्वितीय उत्थान मध्य मायोसिन काल में हुआ था तथा तृतीय उत्थान प्लीस्टोसिन काल में हुआ था। इसी क्रम में झारखंड में भी तीन उत्थान हुए। प्रथम उत्थान की घटना के कारण पश्चिमी रांची के लावा क्षेत्र का भूभाग ऊपर उठा और लगभग 300 मीटर ऊंचा पठार बन गया। द्वितीय उत्थान के समय पश्चिम उत्थित पठार तथा छोटा नागपुर का मध्यवर्ती भाग पुनः 300 मीटर तक उठ गया। तीसरे उत्थान में संपूर्ण छोटा नागपुर 200 से लेकर के 300 मीटर तक ऊपर उठ गया। आगे है भौतिक विभाग के बारे में। देखिए, झारखंड पठारी क्षेत्र प्रायद्वीपीय पठार का पूर्व भाग है। यह त्रिधरातलीय पठार के रूप में है, ठीक है, त्रिधरातलीय जो पाट पठार, रांची पठार, हजारीबाग पठार, कोडरमा पठार के नाम से प्रसिद्ध है। इन सभी पठारों की औसत ऊंचाई 760 मीटर है। सबसे ऊंचा चोटी पारसनाथ की पहाड़ी है, जिसकी ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है। राज्य को भौतिक विभाग के आधार पर चार भागों में बांटा गया है। पहला पाट का पठार, दूसरा रांची का पठार, तीसरा निचला छोटा नागपुर का पठार और चौथा राजमहल उच्च भूमि और अपर्दित मैदानी भूभाग। देखिए, पाट पठार में नेतरहाट और बागड़ू आदि क्षेत्र हैं। इस पठार की अधिकतम ऊंचाई 3600 फीट और न्यूनतम ऊंचाई 2500 फीट है। यह पठार झारखंड के लोहरदगा, लातेहार, पलामू और गुमला जिला में फैला हुआ है। रांची के पठार का विस्तार लोहरदगा और गुमला जिले में फैला हुआ है। इस पठार के सीमावर्ती क्षेत्रों में ढाल पाए जाते हैं, जिनसे बहती हुई नदियां जलप्रपात का निर्माण करती है। छोटा नागपुर स्थित रांची का पठार संप्रदाय मैदान का उदाहरण है।
इन पठारों की ऊंचाई लगभग 2000 फीट है। इसके ऊपरी भाग में टांड़ और निचले भाग को दोन कहा जाता है। हुंडरू जलप्रपात तिहत्तर मीटर ऊंचा और दसम जलप्रपात उनचालीस मीटर ऊंचा है। रांची का पठार और हजारीबाग का पठार प्राचीन काल में एक ही थे, जो बाद में दामोदर नदी की धारा के कारण अलग हो गए। हजारीबाग के पठार की ऊंचाई 1000 फीट है। छोटा नागपुर का निचला पठार धरातलीय है जो समप्राय है। इसकी ऊंचाई 350 फीट है और यह बोकारो, हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद और सिंहभूम जिले में फैला हुआ है। यह खनिजपूर्ण पठार है। अपर्दित मैदानी भूभाग नदियों घाटियों का भूभाग है और समतल निम्न मैदानी भाग का क्षेत्र है। इन चट्टानों में ग्रेनाइट और नीस का प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। दामोदर बेसिन और राजमहल की पहाड़ी इसी निम्न क्षेत्र में स्थित है। भूवैज्ञानिकों ने स्वीकार किया है कि झारखंड की चट्टानों में प्राचीन काल से अब तक हुए भौगोलिक परिवर्तन के स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं। इनकी औसत ऊंचाई 620 मीटर मिलती है, लेकिन कुछ भाग 3800 फीट से भी अधिक ऊंचे हैं तो कुछ क्षेत्र 250 फीट से भी कम ऊंचे हैं। झारखंड प्राचीन पठार का भाग है, अतः लंबे अपरदन एवं उत्थान के कारण यहाँ अत्यधिक कटे फटे एवं ऊंचे नीचे धरातल अवस्थित पहाड़ियाँ, भ्रंश कगारे, दरारें, घाटियाँ आदि विकास हुआ है। झारखंड के ऊंचा वच संबंधित शोध से स्पष्ट होता है कि झारखंड एक पठार नहीं वरन पठारों के क्रम में रूप में फैला हुआ है तथा प्रत्येक पठार भ्रंश कगारों द्वारा एक दूसरे से पृथक हैं। 500 फीट की समोच्च रेखा इसे बिहार के मैदानी मैदान से पृथक करती है। ऊंचा वच के दृष्टिकोण से झारखंड को निम्नवत प्रमुख इकाइयों में विभाजित किया जा सकता है। पाट प्रदेश झारखंड का सबसे पश्चिम एवं सबसे ऊंचा वाला भाग पाट प्रदेश के नाम से जाना जाता है। इसका विस्तार पलामू, गढ़वा, लातेहार <coughs> सॉरी लोहरदगा तथा उत्तरी गुमला में मिलता है। इसकी औसत ऊंचाई 2500 से लेकर के 2600 फीट है। नेतरहाट सबसे ऊंचा क्षेत्र है जिसका ऊंचाई 3514 फीट है, लगभग 1070 मीटर है। पाट वस्तुतः एक स्थानीय नामकरण है जो सपाट चोटी से युक्त पहाड़ियों को इंगित करता है। रांची तथा हजारीबाग का पठार पाट क्षेत्र के पूर्व में समान ऊंचाई यानी कि औसत ऊंचाई 2000 फीट के दो पठार रांची पठार और हजारीबाग का पठार पाए जाते हैं। ये दोनों पठार दामोदर घाटी द्वारा एक दूसरे से अलग हैं। आगे इसके बाद की आ, बाहरी छोटा नागपुर का पठार इसकी औसत ऊंचाई 1000 फीट पाई जाती है, परंतु झारखंड की ऊंची चोटी पारसनाथ की पहाड़ी चवालीस सौ अस्सी फीट यानी कि तेरह सौ पैंसठ मीटर इसी में स्थित है। आगे है कि राजमहल की पहाड़ी, यहाँ संथाल परगना में 500 से 1000 फीट ऊंचा लावा से निर्मित क्षेत्र है। ठीक है, और आगे है कि चाईबासा का मैदान, यह उत्तर में दालमा, पूरब में धालभूम, पश्चिम में सारंडा और दक्षिण में कोल्हान क्षेत्र श्रेणी से घिरा हुआ है। यह क्षेत्र लगभग 500 फीट ऊंचा है। आगे है हम लोग का अगला टॉपिक झारखंड की जलवायु। ठीक है, चलिए अब जानते हैं झारखंड की जलवायु के बारे में। देखिए, झारखंड को मौसम वैज्ञानिकों ने जलवायु के आधार पर पर्याप्त आर्द्रता और अधिक वर्षा वाला क्षेत्र माना है। उच्च कटिबंधीय क्षेत्र होने के बाद भी ऊंचा पठारीय क्षेत्र होने से यहाँ जलवायु में उतार चढ़ाव होते रहते हैं। यहाँ तीन प्रकार की ऋतुएं ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु पाई जाती है। देखिए ग्रीष्म ऋतु के बारे में, यह ऋतु पंद्रह सौ यह ऋतु पंद्रह मार्च से पंद्रह जून तक रहती है। इस ऋतु में झारखंड का औसत तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस से तैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। इस उच्च तापमान का कारण सूर्य का उत्तरायण होना, दिन की लंबाई बढ़ना और सूर्य ताप का बढ़ते जाना। बढ़ते तापमान के कारण पठार के उत्तरी पूर्वी भाग में निम्न दाब उत्पन्न हो जाता है। इस ऋतु में आर्द्रता कम होने लगती है। आगे है इसके बाद वर्षा ऋतु के बारे में, पंद्रह जून से लेकर के पंद्रह अक्टूबर तक वर्षा ऋतु रहती है। इस समय वर्षा अधिक होती है, यद्यपि प्रारंभ में ग्रीष्मकालीन प्रभाव रहता है, लेकिन वर्षा बढ़ने के साथ ही मौसम में परिवर्तन होने लगता है। क्षेत्रीय विषमताओं के कारण यहाँ वर्षा में भी भिन्नता पाई जाती है। यहाँ ऊंचे क्षेत्र में अधिक वर्षा होती है। वर्षा की मात्रा दक्षिण से उत्तर और पूर्व से पश्चिम की ओर कम होती ही जाती है। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान नेतरहाट लातेहार है। आगे है ग्रीष्म ऋतु के बारे में। देखिए, अक्टूबर के उत्तरार्ध से ही सर्दियां प्रारंभ हो जाती है और फरवरी के अंत तक रहती है। सर्दी का प्रभाव पूर्णतया मार्च के पहले सप्ताह में ही समाप्त हो जाता है और धीरे धीरे ग्रीष्म ऋतु का आगमन होता है। यहाँ का सबसे ठंडा स्थान नेतरहाट है। यहाँ का तापमान जनवरी में सात साढ़े सात डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जा सकता है। यहाँ की अपेक्षा मैदानी इलाकों में ठंड कम होती है। छोटा नागपुर की जलवायु को मौसम वैज्ञानिकों ने सात भागों में विभाजित किया है।
ठीक है, जिसमें कि अयोध्या प्रसाद ने इस सात जलवायु क्षेत्रों का वर्णन अपनी पुस्तक में किया है जो निम्न है। ठीक है, देखिए पहला है उत्तरी व उत्तर पश्चिमी जलवायु क्षेत्र, दूसरा है मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र, तीसरा है पूर्वी संथाल परगना या डेल्टाई प्रभाव क्षेत्र, अगला इसके बाद की पूर्वी सिंहभूम यानी कि सागरीय प्रभाव वाला जलवायु क्षेत्र, इसके बाद है दक्षिण पश्चिमी वर्षा क्षेत्र, इसके बाद है रांची और हजारीबाग पठार का जलवायु क्षेत्र, और आगे है पाट जलवायु क्षेत्र के बारे में। ठीक है, चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं उत्तरी एवं उत्तर पश्चिम जलवायु क्षेत्र के बारे में। देखिए यह जलवायु क्षेत्र चतरा, गढ़वा, पलामू और हजारीबाग जिले सहित गिरिडीह जिले के मध्यवर्ती भाग में है। इन क्षेत्रों में इस जलवायु को से ग्रीष्मकाल और अधिक गर्मी और शीतकाल में अधिक ठंड बन जाती है। देवघर, दुमका और गोड्डे के पश्चिमी भाग में इसका प्रभाव देखने को मिलता है। जब ठंडा ज़्यादा हो जाती है तो पाले की स्थिति पैदा हो जाती है, वर्षा अपेक्षाकृत कम ही होती है। देखिए पलामू का नाम जो है ना, पाला ज़्यादा गिरने के कारण पलामू का नाम पलामू पड़ गया, क्योंकि पलामू जिला में आमतौर पर अभी भी पाला ज़्यादा पड़ता है। ठीक है, देखिए आगे है मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र। इस क्षेत्र में वर्षा 50 से 60 सेंटीमीटर होती है। तेज हवाओं का आगमन होने से लू तथा तेज आंधी भी इस क्षेत्र में यदा कदा चलती रहती है, लेकिन इसका प्रभाव अधिक नहीं होता है। इसमें हजारीबाग, बोकारो और धनबाद शामिल हैं। आगे है पूर्वी संथाल जलवायु क्षेत्र के बारे में। देखिए इस क्षेत्र में सापेक्षिक आर्द्रता अधिक होती है, क्योंकि यहाँ औसत वर्षा 60 सेंटीमीटर से भी अधिक हो जाती है। राजमहल की पहाड़ियाँ उष्ण पश्चिमी वायु और बंगाल की खाड़ी की आर्द्रता वायु के बीच दीवार बनकर खड़ी हो जाती है। गर्मियों में ये अधिक वर्षा का कारण भी बनती है। आगे है सागरीय प्रभाव वाला जलवायु क्षेत्र। इस क्षेत्र में औसत वर्षा 55 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर तक होती है। यहाँ ग्रीष्मकाल की अवधि कम होती है और स्वर्ण रेखा घाटी, चाईबासा और पंचपरगना के समतल मैदानों में इनका विस्तार होता है। समुद्र के समीपवर्ती होने के कारण यह नॉर्वेस्टर से भी प्रभावित क्षेत्र है। इसे झारखंड में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र माना जाता है। देखिए आगे है कि दक्षिण पश्चिम जलवायु क्षेत्र के बारे में। पश्चिमी सिंहभूम का दक्षिणी क्षेत्र जिसमें कोयल व शंख नदी है, इस जलवायु के विस्तार क्षेत्र हैं। यहाँ पहाड़ी क्षेत्र के कारण समुद्री हवाओं का आगमन नहीं हो पाता है। ठीक है, इसी कारण यहाँ शुष्कता रहती है और यह शुष्कता सघन वन क्षेत्र के कारण गर्मी पैदा करती है। यहाँ वार्षिक वर्षा औसत रूप से 60 सेंटीमीटर होती है। आगे है रांची और हजारीबाग जलवायु क्षेत्र। यहाँ गर्मियों में तापमान अधिक रहता है और रातें अपेक्षाकृत ठंडी रहती है। यहाँ मानसून का आगमन जून के उत्तरार्ध में होता है और तापमान में निरंतर कमी होती रहती है। दिसंबर और जनवरी के मध्य ठंडी हवाएं चलती है और 2000 फीट की ऊंचाई के कारण गर्म पश्चिमी मैदानी हवाएं इस क्षेत्र में नहीं आ पाती है और यह क्षेत्र लू व आंधी से मुक्त रहता है। आगे है पाट जलवायु क्षेत्र के बारे में। वनों की सघनता और क्षेत्र की ऊंचाई अधिक होने से यहाँ वर्षा अधिक होती है और मौसम सुखद रहता है। इस क्षेत्र में बग बगड़ू और नेतरहाट आदि क्षेत्र आते हैं। आगे है कि मौसम अध्ययन के अनुसार ग्रीष्मकालीन तापमान जमशेदपुर में सर्वाधिक और हजारीबाग में सबसे कम रहता है। राज्य में वार्षिक वर्षा का औसत बारह सौ सत्ताईस एम एम है। आ, इसमें कई क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति भी पैदा हो जाती है। वर्षा के असमान वितरण और कहीं-कहीं अधिकता से कृषि को हानि भी पहुंचती है। राज्य में जिलेवार वर्षा का विवरण कृषि निदेशालय झारखंड के अनुसार सन 2020 में आंका गया, जिसका वर्णन इस प्रकार है। झारखंड में वर्षा की स्थिति 2020 के अनुसार, ठीक है। देखिए इतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी हम लोग सिर्फ रांची के बारे में जान लेते हैं। रांची का जो वर्षा यदि देखेंगे हम लोग तो ग्यारह सौ छियालीस एम एम में दिया गया है, ठीक है। और बाकी का इम्पोर्टेंट नहीं है, यदि आपको इम्पोर्टेंट लग रहा होगा तो स्क्रीनशॉट आप यहाँ से आसानी से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे इसके बाद की यहाँ पास उपर्युक्त सारणी से स्पष्ट है कि सिमडेगा में वर्षा सबसे अधिक और पलामू में सबसे कम होती है। बस हम लोग को जानने के लिए सबसे बेस्ट पॉइंट जो है एक ही है। ये देखिए पलामू में वर्षा का जो रेट है वो तेरह सौ सात है, जबकि सिमडेगा की यदि हम लोग बात करेंगे तो सिमडेगा का जो वर्षा का जो रेट था दोस्तों वो सबसे ज़्यादा था, ठीक है, सत्रह सौ पच्चीस था, ठीक है। देखिए यहाँ पर है सत्रह सौ पच्चीस, तो वही बात है इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद कि सबसे कम होती है, यद्यपि कुछ वर्षों में वर्षा की न्यूनता भी रही है, ठीक है, जिससे राज्य में सूखे की स्थिति भी उत्पन्न हुई है। जैसे कि इस वर्ष अकाल घोषित हो गया है झारखंड सरकार के द्वारा, ठीक है। सन 2004-5 में औसत वर्षा अधिक रही है। जलवायु के आधार पर झारखंड में प्राकृतिक वर्षा प्राप्त हो पर्याप्त होती है, लेकिन प्राकृतिक वनों के कटाव से इनमें कमी आ रही है, जबकि कुछ क्षेत्रों में अतिवृष्टि भी होती है।
देखिए, जल संसाधन एक प्राकृतिक वरदान है जिसके अभाव में जलमंडल का विकास संभव नहीं है। झारखंड का कुल जल संसाधन अट्ठाईस हज़ार सात सौ इक्यासी मिलियन घन मीटर अनुमानित किया गया है, जिसका बिरासी दशमलव सात प्रतिशत यानी कि तेईस हज़ार सात सौ नवासी मिलियन टन मीटर सतही जल संसाधन के रूप में है और सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत यानी कि उनचास सौ बानवे मिलियन घन मीटर भूमिगत जल के रूप में है। झारखंड के लिए जल संसाधन का संरक्षण अनिवार्य है, क्योंकि यहाँ औसत वार्षिक वर्षा 125 से लेकर के 150 सेंटीमीटर के बीच होती है। खनन और औद्योगिकरण एवं शहरीकरण के कारण जंगलों का विनाश तेजी से हुआ है। यह राज्य पहाड़ी सतह का क्षेत्र है, इसी कारण इसमें वर्षा का जल ठहर नहीं पाता है, अतः भूमिगत जल का भंडार काफ़ी सीमित है। यही कारण है कि नदियां तथा नदी घाटियां राज्य में जल के मुख्य भंडार और स्रोत का कार्य करती है। झारखंड की अधिकतर नदियां मौसमी हैं, अतः वर्षा काल में यहाँ की नदियां में पर्याप्त जल उपलब्ध रहता है। इसके विपरीत ग्रीष्म काल में दामोदर तथा स्वर्ण रेखा को छोड़कर अन्य नदियां जल विहीन हो जाती है या उसमें जल की मात्रा बहुत कम हो जाती है। ठीक है, आगे है झारखंड की प्रमुख नदियों के बारे में। देखिए, राज्य की प्रवाह प्रणाली को दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहला, गंगा में मिलने वाली नदियों की प्रवाह प्रणाली और दूसरा, दक्षिण में बहने वाली नदियों की प्रवाह प्रणाली के रूप में। झारखंड की प्रमुख नदियों में दामोदर, उत्तर को उत्तरी कोयल, स्वर्णरेखा, शंख और दक्षिणी कोयल, अजय तथा मोर हैं। उत्तरी कोयल तथा दामोदर प्रथम वर्ग में शामिल नदियां हैं। स्वर्णरेखा, शंख, दक्षिणी कोयल दूसरे वर्ग में शामिल नदियां हैं। इन दोनों के बीच स्थित जल विभाजक झारखंड के लगभग मध्यवर्ती भाग में पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर फैला है। झारखंड की प्रमुख नदियों का वर्णन निम्न प्रकार है। देखिए, सोन नदी के बारे में है यहाँ पास। सोन नदी मैकाल पर्वत के अमरकंटक पठार से निकलने वाली यह नदी पटना के निकट गंगा में मिलने से पूर्व 780 किलोमीटर की दूरी तय करती है। क्षेत्र विशेष में इसे अन्य नामों से पुकारा जाता है, जैसे सोनभद्र या हिरण्यवाह। यह अपने उद्गम स्थल से निकलकर उत्तर की ओर बहती है और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों से होकर पूर्व की ओर हो जाती है। यह झारखंड के लिए 45 किलोमीटर लंबी सीमा बनाती है। ठीक है, अमरकंटक से आते आते इसका प्रवाह पूर्व की ओर हो जाती है। यह नदी झारखंड की उत्तर पश्चिम छोर पर सीमा का निर्माण करती है। यह पलामू की उत्तरी सीमा बनती हुई प्रवाहित होती है। इसकी एक विशाल सहायक नदी उत्तरी कोयल है, जिसका उद्भव पठारी भूखंड से ही हुआ है। इस नदी का दूसरा नाम हिरण्यवाह भी है, क्योंकि इसमें सोने के कण इसके सुनहली रेत में पाए जाते हैं। इसका महत्व झारखंड के लिए सिर्फ सीमा के रूप में ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं दामोदर नदी के बारे में। देखिए, झारखंड में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी दामोदर छोटा नागपुर के पठार में पलामू क्षेत्र से निकलकर वन क्षेत्र से होती हुई हजारीबाग और मानभूम के रास्ते आगे बढ़ती है। इस नदी का उद्गम स्थल पलामू जिले में है। दामोदर नदी देवनंद नाम से प्राचीन साहित्य में उप, उपलब्ध है। यह पलामू जिले से निकलकर हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद होते हुए बंगाल में <laughs> प्रवेश करती है। यहाँ रानीगंज, आसनसोल औद्योगिक क्षेत्र से होती हुई दुर्गापुर से वर्धमान और बांकुड़ा जिले की सीमा में प्रवेश कर जाती है। हजारीबाग से वर्धमान जिले तक इस नदी की धारा काफ़ी तेज होती है। दामोदर बांकुड़ा के निकट से होती हुई यह हुगली के साथ मिलकर बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई 290 किलोमीटर है। दामोदर की सहायक नदियों में कोनार, बोकारो और बराकर प्रमुख हैं। ये नदियां गिरिडीह, हजारीबाग और बोकारो जिले में स्थित है। दामोदर नदी धनबाद के जिस स्थल में प्रवेश करती है वहीं पर इसमें जमुनिया नदी आ मिलती है। जमुनिया नदी तट की पश्चिमी सीमा गिरिडीह जिले के साथ सीमा निर्माण करती है। इससे पूर्व में दामोदर से कतरी नदी मिलती है, जो पारसनाथ के पादप प्रदेश में से निकलती है तथा चिरकुंडा के पास दामोदर में बराकर नदी मिलती है। इस बराकर नदी पर मैथन बांध बना हुआ है। आगे है स्वर्णरेखा नदी के बारे में। देखिए, यह नदी छोटा नागपुर के पठारी भूभाग से रांची जिले के नगड़ी गांव से बहती हुई उड़ीसा में प्रवेश करती है। रांची जिले से बहती हुई स्वर्णरेखा पूर्वी सिंहभूम जिले में <coughs> प्रवेश करती है। यहाँ से यह उड़ीसा राज्य में चली जाती है। यह मौसमी नदी मुख्यतः बरसाती है। वर्षा काल में यह पानी से भरी रहती है। इसकी सुनहली रेत में सोना मिलने की संभावना के कारण इसे स्वर्ण रेखा नदी कहा जाता है। यद्यपि इससे सोना प्राप्त नहीं होता, क्योंकि यह रेत के कणों में अल्पांश ही होता है। पठारी भाग में चट्टानों वाले प्रदेश से प्रवाहित होने के कारण स्वर्णरेखा नदी तथा इसकी सहायक नदियां गहरी घाटियां तथा जलप्रपातों का निर्माण करती है। यह रांची से 28 किलोमीटर उत्तर पूर्वी दिशा में हुंडरू जलप्रपात बनाती है, जहां से यह 320 फीट <laughs> ऊंचाई से गिरती है।
राडू रांची इसकी सहायक नदी है जो होर हाफ से निकलकर सिल्ली से दक्षिण तोरांग रेलवे स्टेशन से दक्षिण पश्चिमी में मिलती है। यह नदी मार्ग में जोन्हा के पास एक जलप्रपात का निर्माण करती है जो 150 फीट की ऊंचाई पर है। यह जलप्रपात गौतम धारा के नाम से जाना जाता है। इसकी एक प्रमुख सहायक नदी कांची है जो राडू के संगम स्थल से दक्षिण में मिलती है। यह भी तोमार से दक्षिण में दसम जलप्रपात का निर्माण करती है जिसकी ऊंचाई 144 फीट है। स्वर्ण रेखा नदी की एक विलक्षण विशेषता यह है कि उद्गम से लेकर सागर में मिलने तक यह किसी की सहायक नदी नहीं बनती है। यह सीधे बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसकी तीन प्रमुख सहायक नदियां राडू, कांची, खरकई है जो पूर्व दिशा से बहती हुई इसमें आ मिलती है। आगे है बराकर नदी के बारे में। देखिए बराकर नदी, यह भी बरसाती नदी है जो छोटा नागपुर के पठार से निकलकर हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद और मानभूम में जाकर दामोदर नदी में मिल जाती है। यह बरसात में उमड़कर बहती है और फिर मंद गति से अपना अस्तित्व बनाए रखती है। इस पर इस नदी पर दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत मैथन बांध बनाया गया है जिससे बिजली का उत्पादन किया जाता है। इस नदी का उल्लेख बौद्ध एवं जैन धार्मिक ग्रंथों में हुआ है। गिरिडीह के नज़दीक इस नदी के तट पर बराकर नामक स्थान है जहां जैन मंदिर है। मैथन के पास बराकर नदी के तट पर कल्याणेश्वरी नामक देवी का मंदिर है। आगे है उत्तर कोयल नदी के बारे में। देखिए उत्तर कोयल, यह नदी रांची के पठार से निकलकर पाट क्षेत्र में ढालों पर घूमती हुई उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। अपनी यात्रा में यह औरंगा और अमानत नदियों को भी स्वयं में विलीन कर लेती है तथा साथ ही कई छोटी नदियों को समाहित करते हुए 255 किलोमीटर की पहाड़ी एवं मैदानी दूरी तय कर सोन नदी में मिल जाती है। औरंगा और अमानत नदी इसकी सहायक नदियां हैं। यह नदी गर्मी के मौसम में सूख जाती है लेकिन वर्षा के दिनों में बाढ़ के साथ उमड़ कर बहने लगती है। बूढ़ा नदी महुआ टाड़ क्षेत्र से निकलकर सेरेंगदाग पाट के क्षेत्र में इससे मिलती है। इन दोनों नदियों के मिलने मिलन का महत्व बूढ़ा घाघ जलप्रपात का कारण बढ़ जाता है। इस बूढ़ा घाघ जलप्रपात की ऊंचाई 142 मीटर है जो कि झारखंड की सबसे ऊंची है, ठीक है, जलप्रपात। देखिए आगे है दक्षिणी कोयल के बारे में। यह नदी रांची के निकट नगड़ी गांव की पहाड़ी से पश्चिम में बहती हुई लोहरदगा पहुंचती है और फिर लोहरदगा से 8 किलोमीटर उत्तर पूर्व में यह दक्षिणी दिशा की ओर मुड़ जाती है और यह लोहरदगा तथा गुमला जिले से होते हुए सिंहभूम में प्रवेश करके अंत में यह नदी गंगापुर के पास शंख नदी में मिल जाती है। इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी कारो है। स्थान यहाँ पास जो कि उस स्थान पर कोयल कारो परियोजना का निर्माण करती है। आगे है कन्हर नदी के बारे में। देखिए, यह नदी राज्य के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में पलामू की दक्षिण पश्चिमी सीमा का निर्माण करती हुई उत्तर की ओर बहती है। कन्हर नदी सरगुजा को पलामू से 80 किलोमीटर तक बांटती है। इस नदी की उपस्थिति सरगुजा से होती है, लेकिन यह नदी गढ़वा में भंडरिया प्रखंड प्रवेश करती है और यहाँ रंका प्रखंड की पश्चिमी सीमा से होती हुई धुरकी प्रखंड में प्रवेश करके अंत में नदी पश्चिम की ओर मुड़कर उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। ठीक है, धुरकी प्रखंड गढ़वा का उस साइड का अंतिम बॉर्डर है। देखिए आगे इसके बाद फल्गु नदी के बारे में। फल्गु नदी, यह नदी भी छोटा नागपुर पठार के उत्तरी भाग से निकलती है। अनेक छोटी छोटी सरिताओं से के मिलने से इस नदी की मुख्य धारा बनती है, जिसे निरंजना भी कहते हैं। इसको अंत सलीला या लीला नीलांजन भी कहते हैं। बोध गया के पास मोहना नामक सहायक नदी से मिलकर यह विशाल रूप धारण कर लेती है। गया के निकट इसकी चौड़ाई सर्वाधिक पाई जाती है और पितृपक्ष के समय देश के विभिन्न भागों से लोग फल्गु स्नान के लिए आते हैं और पिंडदान करते हैं। आगे है सकरी नदी के बारे में। देखिए, यह नदी भी छोटा नागपुर से निकलकर हजारीबाग, पटना, गया और मुंगेर जिलों से होकर प्रवाहित होती है। झारखंड से निकलकर यह उत्तर पूर्व की ओर बहती हुई क्वील और मोरहर नदियों के साथ मिलकर गंगा के ताल क्षेत्रों में बिखर जाती है। रामायण में इस नदी को सुमागधी के नाम से पुकारा है। उस काल में यह नदी राजगीर के निकट से प्रवाहित होती थी। यह नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, कौन सी नदी है? सकरी नदी है। आगे है पुनपुन नदी के बारे में। देखिए, पुनपुन नदी झारखंड में पुनपुन एवं उसकी सहायक नदियों का उद्भव हजारीबाग के पठार व पलामू के उत्तरी क्षेत्रों से होता है। यह नदी तथा इसकी सहायक नदियां उत्तरी कोयल प्रवाह क्षेत्र के उत्तर से निकलकर सोन के समानांतर बहती है। पुनपुन का महत्व हिंदू धर्म में बहुत अधिक है। इस नदी को पवित्र नदी के रूप में जाना जाता है। पुनपुन नदी को किकट नदी भी कहा जाता है, लेकिन इसे कहीं-कहीं बघा बमागधी भी कहा जाता है। गंगा में मिलने से पूर्व इससे इसमें दरधा और मोरहर नामक सहायक नदियां भी आ मिलती है। आगे है इसके बाद चानन नदी के बारे में।
इसे पच पंचाने भी कहा जाता है। वास्तव में इसका नाम पंचानन है, जो कालांतर में चानन बन गया। यह नदी पांच जलधाराओं के मेल से विकसित हुई है, इसमें इसे पंचानन कहा गया है। छोटा नागपुर पठार से इसकी सभी धाराएं निकलती है तथा पैमार, तिलैया और घरांजे, महाने सभी धाराएं राजगीर की पहाड़ी के अवरोध के कारण एक साथ गिरियक के निकट मिलती है। यहाँ से यह बिहार शरीफ की ओर बढ़ती है। देखिए आगे है शंख नदी के बारे में। देखिए शंख नदी नेतरहाट पठार के पश्चिमी छोर में उत्तर कोयल के विपरीत बहती है। पाट क्षेत्र के दक्षिण छोर से इसका उद्भव उद्गम होता है। यह गुमला जिले के रायडीह के दक्षिण से प्रारंभ होती है। यह नदी प्रारंभ में काफ़ी संकरी एवं गहरी खाई का निर्माण करती है। मार्ग में यह राजा डेरा के पास 200 फीट ऊंचा जलप्रपात बनाती है, जो सदनी घाट जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। आगे है अजय नदी के बारे में। इस नदी का उद्गम स्थल मुंगेर में है, जहां से प्रवाहित होती हुई यह देवघर जिले में प्रवेश कर जाती है। यहाँ से यह दक्षिण पूर्वी दिशा में बहती हुई प्रवाहित होती है। पश्चिम से आकर इसमें पथरी नदी मिलती है। आगे चलकर इसमें जयंती नदी आ मिलती है। ये दोनों सहायक नदियां हजारीबाग, गिरिडीह जिले में से निकलती है। अजय नदी जामताड़ा जिले में कजरा के पास प्रवेश करती है। संथाल परगना के दक्षिण छोर में यह नदी कुशवेदिया से अफजलपुर तक प्रवाहित होती है। आगे है मोर या मयूराक्षी नदी के बारे में। देखिए यह नदी देवघर जिले के उत्तर पूर्वी किनारों पर स्थित त्रिकुट पहाड़ी से निकलती है। यह दुमका जिले के उत्तर पश्चिम भाग में प्रवेश करती है। यह दक्षिण पूर्वी दिशा में बहती हुई आमजोरा के पास दुमका से अलग होती है। झारखंड से निकलकर यह बंगाल में सोंथिया रेलवे स्टेशन के पास गंगा में मिल जाती है। यह नदी अपनी ऊपरी प्रवाह क्षेत्र में मोतीहारी के नाम से भी जानी जाती है और यह भूरभूरी नदी के साथ मिलकर मोर के नाम से पुकारी जाती है। इसका दूसरा नाम मयूराक्षी है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां में टिपरा, पुसरो, भामरी, दौना, दुवाई आदि प्रमुख हैं। इस नदी पर कनाडा के सहयोग से मसानजोर बांध का निर्माण किया गया है। इस बांध को कनाडा बांध भी कहा जाता है। आगे है गुमानी नदी के बारे में। देखिए गुमानी नदी, यह राजमहल की पहाड़ियों से निकलकर उत्तर पूर्वी खड्ड का निर्माण करती है। बरहैत में इससे मेरेल नदी आकर मिलती है, <laughs> जहाँ जहाँ से गुमानी पूर्व की दिशा में बहती हुई तेजी से दक्षिण की ओर मुड़ जाती है। झारखंड की सीमा को पार कर यह गंगा में मिल जाती है। आगे है ब्राह्मणी नदी के बारे में। दुमका जिले के उत्तर में स्थित दुधवा पहाड़ी से इस नदी का उद्गम होता है। यह नदी दामिन एक कोह में झिलमिलाती और आ, मोसनिया होते हुए बहती है। यह दरीन मौलेश्वर के पास दुमका जिले को छोड़कर झारखंड से बाहर निकलती हुई नहलाती नलहाती रेलवे स्टेशन के पास गंगा में मिल जाती है। ब्राह्मणी नदी की प्रमुख सहायक नदियों में गुमरो और एरो प्रमुख हैं। ठीक है, आगे है बांसलोई नदी के बारे में। देखिए, यह नदी गोड्डा जिले के पास बांस पहाड़ी से निकलती है। यह पूर्व की ओर बहती हुई दुमका जिले में उत्तरी सीमा बनाती हुई उसे गोड्डा और पाकुड़ से अलग करती है। यह महेशपुर में झारखंड को छोड़ती है। यह नदी मुर्राई रेलवे स्टेशन के पास गंगा में मिल जाती है। आगे है बूढ़ा नदी के बारे में। देखिए, यह नदी महुआ टाट क्षेत्र से निकलकर सरेन दागपाट के दक्षिण में उत्तरी कोयल क्षेत्र में मिल जाती है। बूढ़ा घाघ जलप्रपात इसी नदी पर स्थित है, जो झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, बूढ़ा घाघ जलप्रपात। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद औरंगा नदी के बारे में। देखिए, यह नदी उत्तरी कोयल की सहायक नदी है। यह नदी लोहरदगा जिले के किस्को प्रखंड के उलदाग गांव के पास से निकलती है। यहाँ से आगे बढ़ने पर इसकी सहायक नदियाँ घाघरी, गोवा, नाला, धधारी और सुकरी आदि इससे मिलती है। औरंगा नदी मैनका के दक्षिणी भाग से प्रवाहित होती हुई आगे लेस्लीगंज और बरवाडीह प्रखंड की सीमा बनाती हुई कोयल नदी में मिल जाती है। आगे है अमानत नदी के बारे में। देखिए, यह नदी उत्तर कोयल की सहायक नदी है। यह करीब 100 किलोमीटर की लंबी दूरी तय करके कोयल नदी में मिल जाती है। यह चतरा जिले से आरंभ होकर बालूमाथ की उत्तरी सीमा बनाती हुई पांकी प्रखंड में प्रवेश करती है। इसके आगे लेस्लीगंज पाटन की सीमा बनाते हुए डाल्टनगंज से उत्तर से यह कोयल नदी में मिल जाती है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ जिंजोई है और माइला है और जमुनिया है, खैरा है, चाको है, सलाई है और पाटन है। आगे है मुहाने नदी के बारे में।
आगे है मुहाने नदी के बारे में। देखिए, मुहाने या मोहिनी फल्गु नदी की सहायक नदी है। यह नदी हजारीबाग से 20 किलोमीटर उत्तर पश्चिम के बक्सा में दक्षिण से निकलती है।
यह बोध गया में दक्षिण से पूर्व फल्गु में मिल जाती है। इस नदी में तमासिन, चानी और वरंडी के आ, पास डैम साइट है। आगे है तिलैया नदी के बारे में। देखिए तिलैया नदी, यह नदी कोडरमा के पवड़ से निकलती है, आगे चलकर नवादा क्षेत्र होकर बहती है। आगे है हरमू नदी। हरमू नदी रांची के नगड़ी प्रखंड के पास से निकलकर कुल चौदह किलोमीटर की यात्रा तय कर नामकुम में स्वर्णरेखा नदी में जा मिलती है। आगे है कांची नदी। यह नदी रांची जिले के तमाड़ इलाके से निकलती है और सिली होते हुए यह मुरी में स्वर्णरेखा नदी में जाकर मिल जाती है। आगे है तंजा नदी। तंजा नदी बुंडू तमाड़ क्षेत्र से निकलकर खूंटी जिले से होते हुए कारो नदी में जाकर मिल जाती है। तंजा नदी के किनारे खूंटी में असुर सभ्यता के अवशेष भी पाए जाते हैं। आगे है रोरो नदी के बारे में। यह नदी पश्चिम सिंहभूम जिले के रोसे पहाड़ी से निकलती है। इसकी कुल लंबाई अंठावन किलोमीटर है। इसकी सहायक नदी जमीरा है। इसके किनारे चाईबासा शहर बसा हुआ है। आगे है बैतरणी नदी के बारे में। <clears throat> देखिए, बैतरणी नदी झारखंड के कोल्हान एवं उड़ीसा के क्वेंझर के बीच सीमा बनाती है और जैतगढ़ से 12 किलोमीटर पश्चिम में इस नदी में एक जलप्रपात, जलाशय एवं रामतीर्थ है। आगे है देव नदी। यह नदी गम गमहरिया पठार सरायकेला खरसावां से पश्चिम भाग में कोल्हान से निकलकर लगभग 100 किलोमीटर चलकर दक्षिण कारो क्षेत्र में नदी में मिल जाती है। आ, इसकी सहायक नदी फुलगारा है। आगे है कोयना नदी के बारे में। देखिए, कोयना नदी सरंडा के दक्षिण पूर्व से निकलकर दक्षिण कोयल नदी में मिल जाती है। इसकी लंबाई करीब 100 किलोमीटर है। हिरनी घाट जलप्रपात रांची चाईबासा मार्ग पर बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर जंगल के बीचों बीच एक मनोरम स्थल है। आगे है गंगा नदी। गंगा नदी झारखंड की सीमा रेखा को सबसे पहले संथाल परगना के साहेबगंज जिले में तेलियागढ़ी से कुछ किलोमीटर पश्चिम में छूकर और पूर्व दिशा में प्रवाहित होती हुई दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ जाती है। यह नदी साहेबगंज जिले में 80 किलोमीटर की दूरी पर दूरी तय करती है। आगे है प्रमुख जलप्रपात, झील और बांध के बारे में। देखिए, झारखंड की भौगोलिक संरचनाओं में यहाँ के जलप्रपात, झील और बांध विशेष महत्वपूर्ण महत्व रखते हैं। ये झारखंड के दर्शनीय पर्यटक स्थल भी हैं। यहाँ इनका संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत रूप से किया गया है, जिसमें कि पहला है उसरी जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात गिरिडीह जिले में गिरिडीह टुंडी मार्ग शहर पर शहर से लगभग तेरह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। उसरी नदी की धारा से बना होने के कारण इस जलप्रपात को उसरी जलप्रपात कहा जाता है। <clears throat> यह जलप्रपात अन्य की तुलना में काफ़ी छोटा है, लेकिन आसपास में घना जंगल होने के कारण यहाँ का दृश्य मनोहर रोमांचकारी <coughs> प्रतीत होता है। सॉरी, इस जलप्रपात की एक विशेषता यह है कि यहाँ नदी का जल कुछ ऊपर उठकर नीचे की ओर गिरता है। यहाँ वर्ष भर पर्यटकों का आना जाना लगा रहता है। आगे है कांति जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात चंदवा कुड़ू मार्ग पर सेन्हा गांव से लगभग छः किलोमीटर दूर दूरी पर स्थित है। इसके निकट ही हरा भरा जंगल है और मनोहर हरियाली और मुख्य मार्ग से कम दूरी होने के कारण यह जलप्रपात लोगों के लिए अच्छा पिकनिक स्पॉट बन गया है। आगे है जोल्हा जोन्हा जलप्रपात या गौतम धारा जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात रांची पुरुलिया मार्ग पर राडू नदी पर स्थित है। <clears throat> जो जोन्हा गांव के निकट होने के कारण इसका नाम जोन्हा जलप्रपात पड़ा। इसकी ऊंचाई लगभग डेढ़ सौ फीट है। दिसंबर से फरवरी महीने तक यहाँ का दृश्य बड़ा विहंगम होता है। यह स्थान अत्यंत गहराई में होने के कारण यहाँ नीचे उतरने के लिए पक्की सीढ़ियाँ बनी हुई है। आगे है दसम जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात रांची जमशेदपुर मार्ग पर रांची से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। लगभग 144 फीट की ऊंचाई से इसकी जलधारा जिस स्थान पर गिरती है उसकी गहराई बहुत अधिक है। कहा जाता है कि इसकी ऊंचाई से गिरने के बाद इसकी जलधारा 10 धाराओं में बढ़ जाती है। इसी कारण इसका नाम दसम जलप्रपात पड़ा। रांची के बुंडू प्रखंड के निकट यह जलप्रपात तैमारा घाटी में कांची नदी पर स्थित है। आगे है पंचघाघ जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात चाईबासा मार्ग पर खूंटी में से लगभग 14 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ ऊंचाई से गिर कर जलधारा पांच धारा में बढ़ जाती है। इसी कारण इसका नाम पंचघाघ जलप्रपात पड़ा। दिसंबर से फरवरी माह तक यहाँ का दृश्य अत्यंत मनोहर होता है। आगे है बूढ़ा घाघ जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात महुआ टांड से लगभग 14 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यह झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जिसकी ऊंचाई 143 मीटर है। इसे लोधा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। सितंबर अक्टूबर में यह जलप्रपात और इसके आसपास का दृश्य बड़ा ही मनोहारी प्रतीत होता है।
आगे है सुखलदरी जलप्रपात के बारे में। देखिए, यह जलप्रपात नगर उटारी से लगभग 35 किलोमीटर दक्षिण में कन्हर नदी पर स्थित है। इसकी जलधारा लगभग 100 फीट की ऊंचाई से गिरते हुए बड़ा ही नैनाभिराम दृश्य उपस्थित करती है। आगे है हुंडरू जलप्रपात। यह जलप्रपात रांची जिले के अनगढ़ा प्रखंड में रांची से लगभग बत्तीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित इस जलप्रपात की ऊंचाई लगभग अंठानवे मीटर यानी कि 322 फीट है। यह रांची का निकटवर्ती और सुप्रसिद्ध जलप्रपात है। यह झारखंड का दूसरा सबसे ऊंचा और भारत का इक्कीसवां सबसे ऊंचा जलप्रपात है। आगे है हिरनी जलप्रपात के बारे में। यह जलप्रपात खूंटी चाईबासा मार्ग पर <clears throat> Murhu बाजार से कुछ आगे बाईं ओर स्थित है। यद्यपि इसकी जलधारा अधिक ऊंचाई से नहीं गिरती, फिर भी इसके निकट का हरा भरा और नैनाभिराम दृश्य पर्यटकों को बहुत आकर्षित करता है। इसी कारण यह अच्छा पिकनिक स्पॉट बन गया है। आगे है सीता जलप्रपात के बारे में। देखिए, सीता जलप्रपात रांची पुरुलिया मार्ग पर रांची से 45 किलोमीटर के दूर पर स्थित है। यह जलप्रपात 350 फीट ऊंचा है। यहाँ पर 350 सीढ़ियाँ उतरकर झरने पर पहुंचा जा सकता है। झरने के पास ही सीता माता का मंदिर है, जिसका निर्माण बिरला परिवार ने कराया था। ऐसी मान्यता है कि वनवास के दौरान भगवान राम, लक्ष्मण और सीता के साथ कुछ दिनों यहाँ ठहरे थे। आगे इसके बाद घघारी जलप्रपात के बारे में। देखिए, रांची जिले के लापुंग प्रखंड में जमुनी नदी पर यह जलप्रपात स्थित है। इसकी ऊंचाई 130 फीट है। इस जलप्रपात के किनारे घघारी बाबा धाम है, जहां मकर संक्रांति के अवसर पर एक प्रसिद्ध मेले का आयोजन किया जाता है। यहां से करीब तीन किलोमीटर दूर प्रसिद्ध साई मंदिर स्थित है। सदनी जलप्रपात गुमला जिले के शंख नदी पर सदनी जलप्रपात स्थित है। इसकी ऊंचाई लगभग 200 फीट है। इस जलप्रपात का आकार एक सर्प के रूप का है, जो बड़ा ही मोहक लगता है। आगे है कि अपर घाघरी व लोअर घाघरी जलप्रपात। नेतरहाट विद्यालय के दो किलोमीटर की दूर पर अपर घाघरी जलप्रपात एवं आठ किलोमीटर की दूरी पर लोअर घाघरी जलप्रपात स्थित है। यह लोकप्रिय पिकनिक स्थल है। आगे है ताता पानी। डाल्टनगंज से सत्रह किलोमीटर दूर व बरवाडीह जंक्शन से पंद्रह किलोमीटर दूर स्थित पहाड़ी से निकला हुआ एक गर्म जल का झरना है ताता पानी। आगे है सतबहिनी जलप्रपात के बारे में। गढ़वा जिला मुख्यालय से 35 किलोमीटर दूरी पर गढ़वा कांडी वाले मार्ग पर एक जलप्रपात स्थित है। यह जलप्रपात सतबहिनी नदी के ऊपर पहाड़ी से गिरने के कारण बनता है। आगे है डिमना झील।
देखिए, यह झील जमशेदपुर से लगभग सात किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। झील का स्वच्छ जल और उसके आसपास का मनोहारी दृश्य झील में नौका विहार के लिए सभी को बहुत आकर्षित करता है। आगे है मसानजोर बांध या कनाडा बांध। यह बांध झारखंड और पश्चिम बंगाल की सीमा पर दुमका जिले के मसानजोर नामक स्थान पर स्थित है। सैंतालीस मीटर ऊंचा और 660 मीटर लंबा यह बांध मयूराक्षी नदी, मोर नदी पर बनाया गया है। यहाँ पर वन विभाग का विश्राम गृह भी बना हुआ है। आगे है मैथन बांध के बारे में। देखिए, यह बांध धनबाद जिले के कुमारडुबी प्रखंड के निकट स्थित है। छप्पन मीटर ऊंचे और तैंतालीस सौ संतावन मीटर लंबे मैथन बांध का निर्माण सन उन्नीस सौ अंठावन में बराकर नदी पर किया गया था। बांध के जल से विद्युत उत्पादन के लिए जल विद्युत केंद्र की स्थापना की गई है। यहाँ नौकायन की सुविधा भी है। दिसंबर से फरवरी तक यहाँ पर्यटक अत्यधिक संख्या में आते हैं। झारखंड से प्रवाहित होने वाली या उसकी सीमाओं को छूने वाली प्रमुख नदियों के अलावा कई झरने भी राज्य में पाए जाते हैं। संथाल परगना में कई झरने हैं। इसमें सबसे प्रमुख झरना मोतीहारी झरना यह महाराजपुर रेलवे स्टेशन से दो मील पश्चिम दक्षिण पश्चिम में राजमहल पहाड़ी पर स्थित है। आगे है नदी घाटी परियोजनाओं के बारे में, तो चलिए हम लोग जानते हैं एक एक करके, लेकिन उसके बारे में कुछ विस्तृत पॉइंट है। जल संसाधन विभाग द्वारा राज्य में सभी स्रोतों से जल की उपलब्धता का आंकलन, उसके संचयन एवं संरक्षण हेतु बृहद माध्यम एवं लघु सिंचाई योजनाओं का निर्माण कराकर सिंचाई क्षेत्र में विस्तार का प्रवाह प्रयास किया जा रहा है, जिसके अतिरिक्त भूगर्भ जल के संरक्षण, संवर्धन, दोहन एवं बेहतर उपयोग के लिए संरचनाओं के निर्माण का कार्य किया जा रहा है। जल संसाधन विभाग द्वारा निर्मित विभिन्न योजनाओं से कुल नौ दशमलव एक नौ आठ लाख हेक्टेयर कृषि योग्य भूमि में सिंचाई क्षमता का सृजन हुआ है, जो कुल सिंचाई क्षमता के योग्य भूमि के चौबीस दशमलव पाँच नौ लाख हेक्टेयर का सैंतीस दशमलव चार जीरो प्रतिशत है। राज्य में बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं घाटी का निर्माण किया गया है, जिसका उद्देश्य निम्न है। पहला, सिंचाई क्षेत्र का विस्तार। दूसरा, विद्युत उत्पादन और औद्योगिक विकास। तीसरा, बाढ़ नियंत्रण। चौथा, मत्स्य पालन और पांचवा, पेयजल एवं पशुओं के लिए चारा उत्पादन की दृष्टि से। चलिए आगे है प्रमुख सिंचाई परियोजनाओं के बारे में। देखिए, राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजनाओं में दामोदर घाटी परियोजनाओं एवं स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना प्रमुख है। दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में चलिए जानते हैं। इसका निर्माण 1948 ईस्वी में संयुक्त राज्य अमेरिका में निर्मित टेनेसी नदी परियोजनाओं के आधार पर किया गया है। यह भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजनाओं है। इसके अंतर्गत आठ बांधों का निर्माण किया गया है, जिनमें से पहला है बराकर नदी, जिस पर कि तिलैया और मैथन और बाल पहाड़ी बांध बनाया गया है। दूसरा है दामोदर नदी पर पंचेत और अय्यर और बेरमो बांध बनाया गया है। तीसरा है बोकारो नदी पर बोकारो और कोनार बांध इस पर बनाया गया है। मतलब टोटली आठ बांध का निर्माण किया गया है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य विद्युत उत्पादन एवं सिंचाई कार्य है। इस योजना के अंतर्गत आठ लाख हेक्टेयर में सिंचाई होती है तथा 1200 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है। आगे है स्वर्णरेखा बहुउद्देशीय परियोजना के बारे में। यह एक अंतर्राज्यीय परियोजना है जो झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की संयुक्त परियोजना है। इस योजना के तहत स्वर्णरेखा नदी पर चांडिल बांध एवं गालूडीह बराज तथा खरकई नदी पर ईसा बांध, सॉरी ईचा बांध और खरकई बराज का निर्माण किया गया है। इस योजना का निर्माण उन्नीस सौ बिरासी से तिरासी में प्रारंभ किया गया था तथा 2003 में प्रथम चरण में निर्माण पूरा हो चुका है। इस परियोजना के तहत हुंडरू जलप्रपात से 120 मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। राज्य की अन्य प्रमुख सिंचाई परियोजनाओं के बारे में निम्नलिखित रूप में दिया गया है, जिनमें कि पहला है कोनार सिंचाई परियोजना। यह योजना हजारीबाग जिले के विष्णुगढ़ प्रखंड के बनासो गांव के पास स्थित है। इसका निर्माण डीवीसी द्वारा किया गया है, जिसका सिंचाई लाभ हजारीबाग, गिरिडीह और बोकारो जिला को मिलती है। आगे है अजय बराज परियोजना। यह परियोजना देवघर एवं दुमका जिले में स्थित है। इस योजना के अधीन देवघर जिला से के सारठ प्रखंड के सिकटिया ग्राम के पास अजय नदी पर बराज बनाया गया है। इसके अंतर्गत 110.8 किलोमीटर लंबा नहर निर्मित किया गया है, जिससे जामतड़ा नाला एवं कुंडहित प्रखंड में सिंचाई की जाती है। आगे है गुमानी बराज परियोजना के बारे में। देखिए, इस परियोजना में बांध का निर्माण गुमानी नदी पर साहेबगंज जिला में बरहेट प्रखंड के पेटर खासा गांव के पास किया गया है। इसके अंतर्गत साहेबगंज और पाकुड़ जिले के बरहेट पाटन और बड़हरवा और लिप्टी लिट्टीपाड़ा एवं हिरनपुर प्रखंडों में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। आगे है पुनासी जल जलाशय परियोजना के बारे में। इस योजना के अंतर्गत देवघर जिला के पुनासी गांव के पास बांध का निर्माण किया जा रहा है। इस योजना से देवघर जिला के चानन कटोरिया, सरैया हाट, मोहनपुर और सारवा प्रखंड को सिंचाई का लाभ मिल मिलेगा। अमानत बराज परियोजना। इस योजना का निर्माण पलामू जिले के पांकी प्रखंड के अमानत नदी पर किया जा रहा है। इस योजना को पलामू जिले के पांकी, मनातू, पाटन प्रखंड को सिंचाई का लाभ प्राप्त होगा। इस योजना के पूर्ण होने पर इसे पच्चीस सौ पच्चीस हजार हेक्टेयर भूमि का सिंचाई की सुविधा प्रदान की जाएगी। आगे है उत्तर कोयल जलाशय परियोजना। इस योजना का निर्माण गढ़वा जिले के कुटकू गांव के पास उत्तर कोयल नदी पर किया जा रहा है। इस योजना के तहत कोयल नदी पर एक कंपोजिट बांध और एक बराज का निर्माण किया जा रहा है। बराज से दाईं ओर मुख्य नहर से जो 109 किलोमीटर लंबा है, पलामू जिले को सिंचाई सुविधा दी जाएगी, जबकि बाईं ओर मुख्य नहर जिसकी लंबाई ग्यारह दशमलव आठ एक किलोमीटर है, इसे गढ़वा जिले को सिंचाई सुविधा दी जाएगी। इस योजना में 24 मेगावाट विद्युत उत्पादन किया जाएगा। इस योजना के डूब क्षेत्र में डूबे क्षेत्र में बेतला नेशनल पार्क भी स्थित है। आगे है बटेश्वर स्थान गंगा पंप नहर योजना। यह झारखंड और बिहार की अंतर्राज्यीय अंतर्राज्यीय योजना है। इस योजना के तहत गंगा नदी से लिफ्ट कर पानी को नहर में छोड़ा जाएगा। इस योजना से गोड्डा जिले के मेहरमा एवं महगामा प्रखंडों में सिंचाई की सुविधा प्रदान की जाएगी। आगे है अपर शंख जला जलाशय योजना। इस योजना का निर्माण शंख नदी पर गुमला जिले के डुमरी प्रखंड के टंगाल गांव के पास बांध बनाकर किया जा रहा है। आगे है सोनुआ जलाशय योजना। इस योजना का निर्माण संजय नदी पर पश्चिम सिंहभूम जिला के सोनुआ प्रखंड के अंतर्गत परसुआ गांव के पास किया जा रहा है। इस योजना के से सोनुआ प्रखंड की 8000 हेक्टेयर भूमि पर सिंचाई होगी। आगे है पंचखेरी जलाशय योजना। यह योजना पंचखेरो नदी पर निर्माणाधीन है। इस योजना के अंतर्गत गिरिडीह जिले का राजधनवार प्रखंड और कोडरमा जिले का मरकच्चो प्रखंड शामिल है। इस योजना से पच्चीस सौ अड़तालीस हेक्टेयर में खरीफ तथा पाँच सौ सैंतीस हेक्टेयर में रबी फसल की सिंचाई की जाएगी। आगे है सुकरी जलाशय योजना के बारे में। देखिए, इस योजना का निर्माण सुकरी नदी पर लोहरदगा जिले के किस्को प्रखंड के बंजारी गांव के पास किया जा रहा है। इस योजना को किस्को प्रखंड के 440 हेक्टेयर भूमि को सिंचाई किया जाएगा। आगे है भैरव जलाशय योजना के बारे में। यह योजना भैरवी नदी पर रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड के सोनाई गांव के पास निर्माणाधीन है। इस योजना के तहत छत्तीस सौ तैंतालीस हेक्टेयर में खरीफ तथा बारह सौ चौदह हेक्टेयर में रबी फसल की सिंचाई किया जाएगा। रामरेखा जलाशय योजना। इस योजना का निर्माण सिमडेगा जिले के उतयल नाला पर कैरबेरा गांव के पास किया जा रहा है। इस योजना से सिमडेगा जिले के सिमडेगा प्रखंड के चौवालीस सौ पाँच हेक्टेयर भूमि पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। आगे है बटाने जलाशय योजना। यह योजना बटाने नदी पर पलामू जिले के धाबूडी गांव के पास निर्मित किया जा रहा है। यह झारखंड और बिहार की संयुक्त परियोजना है। इससे पलामू जिले के तेईस सौ साठ हेक्टेयर भूमि सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। आगे है सोन कन्हर पाइपलाइन योजना। विस्थापन, डूब क्षेत्र और भूमि अधिग्रहण आदि को न्यूनतम करने के उद्देश्य से मेगा लिफ्ट सिंचाई परियोजना राज्य के विभिन्न भागों में चलाई जा रही है, जिसमें गढ़वा जिले के सोन कन्हर पाइपलाइन योजना प्रमुख है। आगे है आ, मसलिया रानेश्वर मेगा लिफ्ट योजना। इस योजना को दुमका जिले के मलसिया एवं रानेश्वर प्रखंड में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने के लिए वर्ष 2021-22 में प्रारंभ किया जाएगा। उपर्युक्त सिंचाई योजना के अतिरिक्त कुछ नई सिंचाई योजना भी प्रस्तावित हैं जो इस प्रकार हैं। तिलिया सिंचाई योजना जो कि जयनगर कोडरमा और डोमनी नाला सिंचाई योजना करौंधी गढ़वा, बुढ़ई जलाशय योजना मधुपुर देवघर, राडू जलाशय योजना सिल्ली रांची और दाहर बाटी जलाशय योजना किसको लोहरदगा। उपर्युक्त सिंचाई योजना के अतिरिक्त झारखंड के जल संसाधन के विकास के लिए केंद्र सरकार की नीति के आधार पर राज्य में जल क्रांति अभियान 2015-16 के प्रारंभ किया गया है। इसके तहत राज्य के 24 जिले के 48 गांव में प्रत्येक जिले से दो जल ग्राम के रूप में चयनित हुआ है। इस ग्रामों में जल के सभी आयामों को स्वावलंबी होने हेतु सी I W S P यानी कि comprehensive integrated water security plan तैयार करवाया गया है। रांची जिले के अंतर्गत कांची बियर योजना के कमांड एरिया के विकास हेतु कमांड क्षेत्र के विकास जल प्रबंधन योजना के लिए 50 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार द्वारा प्रदान की जा रही है। इस योजना से रांची जिले के तीन प्रखंड यथा बुंडू, तमाड़ और सोनूवतु एवं खूंटी जिले के अड़की प्रखंड सिंचाई कार्य होगा। दुमका जिले के मयूराक्षी जलप्रपात योजना के कमांड क्षेत्र से विकास हेतु भारत सरकार द्वारा स्वीकृति प्रदान दिया गया है। झारखंड की प्रमुख सिंचाई योजना के बारे में आगे है, देखिए पहला है केंद्रीय बहुउद्देशीय योजना दामोदर नदी घाटी परियोजना, इसका नाम है। इसका नदी जो है वो दामोदर नदी है और जिला जो है या राज्य जो है इसमें वो झारखंड और बंगाल राज्य इसमें शामिल हैं। देखिए आगे है ए आई बी पी के अंतर्गत बृहद सिंचाई योजना, इसमें स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना शामिल है। स्वर्ण रेखा और खरकई नदी दो नदियां शामिल है और ये झारखंड, बंगाल और उड़ीसा तीनों के सम्मिलित रूप की योजना है। आगे इसके बाद की राज्य की बृहद सिंचाई योजना के बारे में तो कोनहार परियोजना कोनहार नदी हजारीबाग, अजय बराज परियोजना अजय नदी देवघर, गुमानी बराज परियोजना गुमानी नदी साहेबगंज, पुनासी जलाशय योजना अजय नदी देवघर, अमानत बराज परियोजना अमानत पलामू, उत्तरी कोयल जलाशय परियोजना उत्तरी कोयल गढ़वा पलामू और लातेहार, बटेश्वर स्नान गंगा पंप नहर योजना गंगा गोड्डा और राज्य की मध्यवर्ती सिंचाई परियोजना अपर शंख जलाशय योजना शंख नदी गुमला, सोनुआ जलाशय योजना संजय नदी पश्चिम सिंहभूम, पंचखेरो जलाशय योजना पंचखेरो गिरिडीह और कोडरमा, सुकरी जलाशय योजना जो कि सुकरी नदी पर लोहरदगा, भैरवा जलाशय योजना भैरवी नदी रामगढ़ और रामरेखा जलाशय योजना उतियल नाला सिमडेगा। और इसके बाद है कि केसु जलाशय योजना सकरी नदी कोडरमा, बटाने जलाशय योजना बटाने पलामू, रैसा जलाशय योजना रैसा रांची, तंजा जलाशय योजना तंजा खूंटी, सुंगरी जलाशय योजना सुरंगी नाला तमाड़ एवं रांची, नटकी जलाशय योजना जो कि नकटी नाला और या जो है ये बंदगामा पश्चिम सिंहभूम वाला क्षेत्र में है। आगे है सुरु जलाशय योजना, सुरु नाला पश्चिम सिंहभूम एवं सरायकेला खरसावां। आगे है झारखंड की सतही मिट्टी के बारे में। देखिए, जल के अलावा झारखंड राज्य की सतही मिट्टी भी इसके भौतिक स्वरूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यहाँ की मिट्टी में खनिज पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। वर्गीकरण के आधार पर झारखंड की मिट्टी को पांच भागों में बांटा गया है, जो निम्नलिखित हैं। पहला लाल मिट्टी, दूसरा अबरकीय लाल मिट्टी, तीसरा रेतीली मिट्टी, चौथा काली मिट्टी और पांचवा रेतलाइट मिट्टी। उपर्युक्त सभी मिट्टियों का वर्णन निम्न प्रकार से दिया गया है। पहला हम लोग शुरू करते हैं लाल मिट्टी के द्वारा। देखिए, यह मिट्टी लगभग समूचे प्रखंड में पाई जाती है, ठीक है, समूचे झारखंड में पाई जाती है, सॉरी। आगे इसके बाद की अपवाद के लिए दामोदर घाटी की गोंडवाना चट्टानें और राजमहल की ऊंची भूमि में यह नहीं पाई जाती है। यह शुष्क और आर्द्र जलवायु के कारण लौह ऑक्साइड से भरपूर चट्टानें के रूप में पिसने से बनती है। इसमें कहीं कहीं खनिजों के अंश होने के होने से इसका रंग पीला हो जाता है। कृषि की दृष्टि से यह मिट्टी कम उपजाऊ होती है और इसमें अन्न के रूप में बाजरा भी पैदा होता है। लौह तत्वों की मात्रा अधिक होने से यह अति रंध्रयुक्त होती है। रवेदार चट्टानों से निर्मित यह मिट्टी स्थान और ऊंचाई के आधार पर परिवर्तित होती रहती है। आधे आगे है इसके बाद अभ्रकीय लाल मिट्टी। यह रेतीली मिट्टी अभ्रक के अंशों से प्रभावित होकर चमकदार होती है। शुष्कता के कारण इसका रंग हल्का गुलाबी हो जाता है और नमी के कारण पीला हो जाता है। झारखंड राज्य के अभ्रक की खान खान वाले क्षेत्र जैसे कोडरमा और झुमरी तलैया, मांडू और बड़का गांव यह अधिक पाई जाती है। कृषि की दृष्टि से यह अधिक उपयोगी नहीं है। कहीं कहीं इस मिट्टी में कोदो, कुर्मी आदि फसलें उगाई जाती है। आगे है रेतीली मिट्टी के बारे में। देखिए, यह दामोदर घाटी की परतदार चट्टानों से पिसने, घिसने व टूटने से बनती है। यह रवेदार होती है। इसका रंग धूसर और पीला होता है जो हल्की लालिमा लिए रहता है। कृषि की दृष्टि से यह मोटे अनाज के लिए उपयुक्त रहती है। आगे है काली मिट्टी के बारे में। यह बेसाल्टी मिट्टी सिलिकॉन पदार्थों से युक्त होती है। इसमें पोटास और कायोलिन और मैग्नीशियम और लोहे ऑक्साइड आदि मुख्य रूप से पाया जाता है। नमी के संपर्क में आते ही यह मिट्टी अपनी ऊपरी परत पर क्ले मिट्टी का निर्माण करती है। यह मिट्टी राजमहल की पहाड़ियों में पाई जाती है और नमी व आर्द्रता बनाए रखने की क्षमता के कारण कृषि में उपयोग होती है। नमी के कारण यह भुरभुरी बन जाती है। आ, यह चने और धान की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। आगे है लेटराइट मिट्टी के बारे में। देखिए, लेटेराइट मिट्टी गहरे लाल रंग की इस मिट्टी में लौह ऑक्साइड के साथ चूना, फास्फोरस, पोटास भी पाया जाता है, लेकिन इसमें लौह ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है। इसमें एल्यूमिनियम और मैग्नीज भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसी कारण इसकी उर्वरता शक्ति कम हो जा होती है। इसमें अरहर और अरंड की खेती होती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि इस राज्य में उपजाऊ मिट्टी कम है, फिर भी कृषक लोग अपने श्रम और मवेशियों की खादों की कृषि योग्य भूमि बना ही लेते हैं। और धान यहाँ की मुख्य फसल है और यहाँ गेहूं का उत्पादन भी अच्छा खासा किया जाता है। आगे है इसके बाद खान एवं खनिज के बारे में। देखिए, झारखंड खनिज पट्टियों में भारत के कुल खनिज का 40 परसेंट पाया जाता है। यहाँ के आर्कियन, धारवाड़ और गोंडवाना कालीन चट्टानों में धात्विक, अधात्विक एवं ऊर्जा खनिज का भंडार है। वितरण के आधार पर इसे तीन भागों में बांटा जा सकता है। ये तीन खनिज पट्टियाँ पश्चिम से पूर्व तक फैली हुई हैं। पहला, दक्षिण में धात्विक प्रधान खनिज पट्टी, दूसरा मध्य में ईंधन खनिज प्रधान पट्टी, तीसरा उत्तर में अधात्विक खनिज प्रधान पट्टी। प्रमुख खनिज के बारे में देखिए, लौह अयस्क या लोहा। देखिए, इस लौह अयस्क का रूप काले एवं गेरुए रंग का होता है, जो हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोटाइट और सीडेराइट वर्गों में होता है। ये सभी लोहे की कठोरता के अनुसार होते हैं। हेमेटाइट में लोहे का चौंसठ परसेंट भाग होता है और यह झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। लौह अयस्क में लगभग निन्यानवे परसेंट हेमेटाइट ही पाया जाता है। देश भर में लौह अयस्क उत्पादन में राज्य का ये झारखंड का पांचवा स्थान है। राज्य में इसकी उपलब्धता छब्बीस सौ सत्तावन मीट्रिक टन अनुमानित किया गया है। अठारह सौ पच्चीस मिलियन मैट्रिक टन प्रमाणित रूप से है। और राज्य में लौह अयस्क की अट्ठाईस खाने हैं, जिनमें पश्चिम सिंहभूम के चिड़िया और बंसरिया बुरू और नोवामुंडी और बुदा बुरू और संगा गद्दा और गुवा और जमदा और नेतुआ बुरू और लो लोकदू बुरू और झिलिंग बुरू और पसरी बोरू और यहाँ पास जितने भी स्थल है वो दिया गया है। ठीक है, वर्ष 2019-20 में उड़ीसा लौह अयस्क का प्रमुख उत्पाद है, जो कुल उत्पादन का उनसठ परसेंट था, जबकि झारखंड ने आ, कुल उत्पादन में दस दशमलव नौ तीन परसेंट योगदान दिया है। आगे है मैग्नीज के बारे में। देखिए, यह लौह समूह का ही खनिज है जो इस्पात निर्माण, सीसा गलाने और युद्ध सामग्री बनाने तथा विद्युत और रासायनिक उद्योगों में प्रयुक्त होता है। इसे अधात्विक उपयोगों में भी लिया जाता है और इससे पोटेशियम परमैंगनेट, ऑक्सीजन, क्लोरीन और ब्लीचिंग पाउडर बनाए जाते हैं। साथ ही इसका प्रयोग कांच बनाने तथा कांच का रंग उड़ाने के लिए किया जाता है। यह उर्वरक बनाने, रंग बनाने और बैटरी निर्माण के लिए काम आता है। इसके मुख्य अयस्क पारालूसाइट और साइलोमैलिन होते हैं। राज्य में इसका प्रमाणित भंडार दो दशमलव दो नौ मिलियन मीट्रिक टन है। वर्तमान में इसका उत्पादन उन्नीस हज़ार मीट्रिक टन के लगभग है। यह चाईबासा और लिमटी और नोवामुंडी, जामदा, कालेंदा, बंसाडेरा और बरजू मुंडा के मुख्य रूप से पाया जाता है। धनबाद, गिरिडीह और हजारीबाग के कुछ क्षेत्रों में इसकी कम ही उपलब्धता है। आ, इसकी खाने गुवा, जामदा और नोवामुंडी में भी पाई जाती है। आगे है तांबा के बारे में। देखिए, तांबा यह धातु की दृष्टि से कई प्रकार में काम में आ जाती है। इसके उत्पादन में राज्य देश भर में दूसरे स्थान पर है। देश के कुल उत्पादन का 26 परसेंट सुरक्षित भंडार राज्य में ही, झारखंड में ही पाया जाता है। सिंहभूम में तांबे की उपलब्धता के संबंध में अनुमान है कि यहाँ की तांबे पेटी 130 किलोमीटर लंबी और 17 किलोमीटर चौड़ी है, जो चक्रधरपुर के मूसाबनी होती हुई सुंगरी तक जाती है। इसका खनन कार्य सन 1924 से ही इंडियन कॉपर लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। इसके अलावा तांबे की उपलब्धता हजारीबाग, पलामू, संथाल परगना में भी है। तांबे का उपयोग विद्युत तार, घरेलू बर्तन और मिश्रित धातु बनाने में किया जाता है। झारखंड में मूसाबनी और धोबनी और सुरादा और केंदाडी और घाटशिला पत्थर गोड्डा और एवं राखा में इसकी खाने हैं। आगे है सीसा के बारे में। देखिए सीसा, यह खनिज प्रायः चांदी और जस्ते के साथ गैलेना नामक खनिज पत्थर से प्राप्त होता है। यह चट्टाने की नसें नसों के रूप में भी होती है। विद्युत कुचालक होने के कारण इसका प्रयोग रेल इंजन और मोटर कार और कारतूस, बैटरी, हवाई जहाज और बिजली के तार आदि में किया जाता है। लोहा और इस्पात उद्योग में इसकी आ, सबसे अधिक खपत है। यह झारखंड में हजारीबाग जिले में टांडा, बरगुंडा और बारामासिया क्षेत्र के अलावा पलामू और गोड्डा आदि जिलों के कुछ क्षेत्रों में पाया जाता है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम की प्राप्ति के लिए यह खनिज झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके उत्पादन में राज्य का भारत में दूसरा स्थान है और झारखंड की भंडारण की दृष्टि से यह भारत में चौथे स्थान पर है। इसका सुरक्षित भंडार 590 लाख टन है और उत्पादन देश का लगभग 18 परसेंट यहीं से होता है। बॉक्साइट का भंडार लोहरदगा, रांची के पठार, गुमला, लातेहार के क्षेत्र, इसके अतिरिक्त छापदुआ, अरिया, पकड़ी औरंगा में ही है। मूरी में इसे साफ किया जाता है और झारखंड की सक्रिय खानों में 18 गुमला में है और 9 लोहरदगा में है। और झारखंड राज्य में राजमहल की पहाड़ियों में भी बॉक्साइट के बड़े भंडार होने का अनुमान है। यह प्रयोग की दृष्टि से बहुउपयोगी है। इसका प्रयोग रेल के डिब्बे, जलयान और प्रक्षेपास्त्र, मिसाइल और विभिन्न प्रकार के वैज्ञानिक यंत्रों के अलावा परिवहन, घरेलू उपयोगों के वस्तुओं के निर्माण तथा विद्युत सामग्री आदि बनाने के लिए किया जाता है। यह अन्य कई वस्तुओं के साथ मिलाकर मिश्रित धातुओं को बनाने में प्रयुक्त होता है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के दौरान झारखंड के बॉक्साइट उत्पादन में छः दशमलव पाँच जीरो परसेंट का योगदान दिया है, जबकि उड़ीसा सत्तर दशमलव नौ नौ पाँच योगदान के साथ बॉक्साइट का उत्पादन में राज्य में अव्वल नंबर पर है। आगे है सोना के बारे में। देखिए सोना, यह पीली धातु मुख्यतः दो अवस्थाओं में पाई जाती है। यह चट्टानों में भी मिलती है और नदियों में भी बालू में मिलती मिलती भी है। चट्टानों में मिलने वाला पठारी सोना और नदियों में बालू में मिलने वाला मैदानी सोना कहलाता है। राज्य में यह दोनों ही अवस्थाओं में पाया जाता है। सोनरेखा नदी की बालू में यह अल्प मात्रा में पाया जाता है। रांची की पिठोरिया में यह स्थानीय लोगों के द्वारा भी प्राप्त किया जा चुका है। सन 1838 में छोटा नागपुर के पहले राजनीतिक प्रतिनिधि जॉन ओस्लो ने सिंहभूम क्षेत्र में हीराकुंड में सोने की संभावना प्रकट की थी। रांची के अलावा गढ़वा में भी सोने के भंडार हैं। सोने के संकेत दामोदर घाटी क्षेत्र में भी हैं, लेकिन यह वहाँ अत्यंत अल्प मात्रा में है। राज्य में प्रतिवर्ष 350 किलोग्राम सोना का उत्पादन घाटशिला में होता है। यहाँ का यहाँ इसका उत्पादन हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड द्वारा किया जाता है। सोने के उत्पादन में झारखंड का देश में छठा स्थान है। सोने का उपयोग आभूषण बनाने, सिक्के बनाने और टाइपिंग और वर्क और कई प्रकार के औषधियाँ बनाने में किया जाता है। आगे है क्रोमाइट के बारे में। देखिए, यह खनिज मैग्नीज की भांति होता है। आ, राज्य में इसकी प्राप्ति मुख्यतः सिंहभूम के चाईबासा और जोजो हातू और सरायकेला में है। राज्य में क्रोमाइट का रक्षित भंडार चार दशमलव छः पाँच लाख टन है, जो देश में कुल भंडार का तीन दशमलव नौ प्रतिशत है। इसके उत्पादन में राज्य का देश में दूसरा स्थान है और यह खनिज मुख्यतः ड्यूरानाइट और पेरियोडोटाइट और सर्पेटाइन से प्राप्त किया जाता है। अभी हाल ही में धनबाद और हजारीबाग क्षेत्रों में क्रोमाइट मिलने का अनुमान किया गया है। आगे है टंगस्टन के बारे में। यह उच्च तापीय क्षमता वाली खनिज है जो सिंहभूम के काली माटी क्षेत्र और हजारीबाग जिले में पाई जाती है। भारत में उत्पादित कुल टंगस्टन का चौदह प्रतिशत हजारीबाग में पाया जाता है। यह उच्च कोटि के उत्पादन बनाने और बिजली के उत्पादन बनाने में प्रयुक्त होता है। आगे है टीन के बारे में। देखिए टीन, टीन कैसिर कैसिट राइट नामक कच्ची धातु से प्राप्त होता है। यह आग्नेय चट्टानों में भी पाया जाने वाला कच्चा धातु है। यह रांची, हजारीबाग, सिंहभूम, पलामू और संथाल परगना में कई स्थानों में पाया जाता है। कच्ची धातु का शुद्धिकरण करके टीन प्राप्त होता है। टीन प्रयोग की दृष्टि से बहुत उपयोगी होता है। इससे घरेलू बर्तन, छत की चादरें और औजार आदि बनाए जाते हैं। यह धातुओं में सबसे कोमल है और मानव जीवन में इसकी दैनिक उपयोगिता देखी जा सकती है। आगे है अभ्रक के बारे में। यह आधात्मिक खनिज झारखंड में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। इसके उत्पादन में राज्य का भारत में प्रथम स्थान है और इसकी पट्टी 160 किलोमीटर लंबी और 30 किलोमीटर चौड़ी है, जिसमें तीन दशमलव छः लाख टन अभ्रक का भंडार सुरक्षित है। इसके खनन का प्रमुख केंद्र कोडरमा है और यह गिरिडीह और डोमचांच और गांवा और चटकारी और नवाडीह, चाकल और हजारीबाग जिले के कुछ स्थानों में भी पाया जाता है। यह प्रायः चार मीटर चौड़ी और तीन मीटर लंबी पट्टी के रूप में निकाला जाता है। इसका प्रयोग अधिकांशतः बिजली के कारखानों में होता है। राज्य में देश के कुल उत्पादन में अंठावन प्रतिशत अभ्रक झारखंड में ही पाया जाता है, जो कि देश में अव्वल नंबर पर है। आगे है ग्रेफाइट के बारे में। यह खनिज आर्कियन युग की नीच चट्टानों से प्राप्त होती है। रासायनिक रूप से यह कार्बन और इससे सिलिका और सिलिकेट की अशुद्धियाँ भी पाई जाती हैं। झारखंड राज्य में पलामू क्षेत्र में इसके सर्वाधिक भंडार मिलते हैं। इसके अलावा यह लातेहार, गढ़वा और रांची में भी पाया जाता है। अनुमान है कि झारखंड में तीस दशमलव पाँच टन लाख टन ग्रेफाइट का भंडार है, जो देश के कुल भंडार का संतावन दशमलव चार सात प्रतिशत है। यह मुख्यतः काले शीशे या प्लम्बेगो के निर्माण में प्रयोग में लाया जाता है। इसे शीशे की पेंसिल और रंग रोपण और परमाणु रिएक्टर में मॉडरेटर के रूप में प्रयोग किया जाता है। आगे है एस्बेस्टस के बारे में। देखिए, एस्बेस्टस उच्च अग्निरोधक यह खनिज झारखंड में धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। इसमें मैग्नीशियम, सिलिका और पानी का मिश्रण होता है। यह रेशे के रूप में कई किस्मों में मिलता है। राज्य में इसका भंडार 403.5 मिलियन टन है और भारत में राज्य का पहला स्थान है। यह रुई की भांति काटा और बांटा जाने वाला खनिज है। यह सिंहभूम के जोजो हाट और रांची जिले में पाया जाता है। सरायकेला इसका मुख्य उत्पादक क्षेत्र है। इसका प्रयोग अग्निरोधी वस्त्र बनाने और बॉयलर ढकने और तिरपाल बनाने और जेट विमानों के निर्माण में और प्रेक्षक पात्र के निर्माण में किया जाता है। आगे है कायनाइट के बारे में। यह भी उच्च ताप की क्षमता वाला खनिज है जो सिंहभूम जिले के सरायकेला से लेकर के सिवाई और पहाड़ी तक 130 किलोमीटर लंबे और 16 किलोमीटर चौड़े क्षेत्र में पाया जाता है। इसके उत्पादन में राज्य का भारत में प्रथम स्थान है और इसका भंडारण 113 लाख टन है, जो देश में भंडार का आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। इसका प्रयोग लोहा बनाने में किया जाता है। इसकी खानें मुख्य रूप से धागीडीह और कनियाल और मोहनपुरा में है। आगे इसके बाद अग्नि मिट्टी के बारे में देखिए, यह खनिज मुख्य रूप से आ, कोयला कोयले की तहों के साथ पाया जाता है। ठीक है, उच्च ताप सहने की क्षमता के कारण इसे ईंटों का निर्माण करके भट्टियां बनाई जाती है, जिसमें खनिजों के गलाने का काम होता है। सर्वेक्षण के अनुसार राज्य में इकतालीस दशमलव आठ सात लाख टन से भी अधिक अग्नि मिट्टी यानी फायर क्ले का सुरक्षित भंडार है। यह दामोदर घाटी, पलामू, राजमहल की पहाड़ियों, रांची, सिमडेगा, साहेबगंज और धनबाद में भी पाया जाता है। झरिया के कोयले के भंडारों में भी यह पाया जाता है। इसका उत्पादन दो सौ इकसठ टन है। लातेहार और दुमका में इसका भंडार भी किया जाता है। आगे है चूना पत्थर के बारे में। देखिए, यह खनिज झारखंड में सिंहभूम, हजारीबाग, पलामू और रांची में पाया जाता है। सिंहभूम का जगन्नाथपुर, रांची का खलारी व होयार और हजारीबाग के बरकट्टा और होशियार में इसकी सबसे अधिक उत्पादन होता है। राज्य में उत्तम श्रेणी का चूना पाया जाता है, जिसका सुरक्षित भंडार लगभग पाँच सौ तिहत्तर लाख टन है। यह भारत के कुल उत्पादन के एक दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत है। इसका उपयोग सीमेंट बनाने, लौह इस्पात निर्माण और चीनी मिट्टी के बर्तन और गृह निर्माण आदि में सामग्रियों के रूप में किया जाता है। राज्य में इसकी तैंतीस खाने हैं। आगे इसके बाद की चीनी मिट्टी के बारे में देखिए, यह फेल अस्पार खनिज के विघटन से निर्मित होने वाली मिट्टी है। फेल अस्पार गिरिडीह में क्वार्ट्जाइट के रूप में मिलता है। राज्य में इसका तीन सौ पैंतालीस दशमलव दो मिलियन टन भंडार है। इससे प्राप्त चीनी मिट्टी का अनुमानित भंडार इकतालीस दशमलव सात आठ टन लाख टन चीनी मिट्टी से बिजली के उपकरण, घरेलू बर्तन और मूर्तियां और इमारती सामान बनाई जाती है। फेल अस्पार का प्रयोग सीसा एवं रिफैक्ट्री उद्योग में भी किया जाता है। यह रांची, सिंहभूम और हजारीबाग और धनबाद आदि में मिलता है। आगे इसके बाद डोलोमाइट के बारे में देखिए, यह पलामू के डाल्टनगंज में अधिक पाया जाता है। सिंहभूम में भी इसका उत्पादन किया जाता है। झारखंड में इसका अनुमानित भंडार सैंतालीस दशमलव दो लाख टन है। इसका प्रयोग कागज उद्योग, लौह इस्पात, सीमेंट उद्योग और शीशा उद्योग उद्योग में होता है। आगे है बेंटोनाइट के बारे में। बेंटोनाइट क्ले का निक्षेपण ज्वालामुखी राख पर जल की उपस्थिति में ऋतुक्षरण, ठीक है, की क्रिया होने से होता है। बेंटोनाइट कई प्रकार के होते हैं, जिसमें लगभग सभी प्रकार के निक्षेप झारखंड में पाए जाते हैं। यह हाइड्रोस एल्यूमिनियम सिलिकेट हैं जो परतदार चट्टानों के टूटने से बनते हैं। झारखंड में इसका जीरो दशमलव आठ एक मिलियन टन भंडार सुरक्षित है। यह राज्य के साहेबगंज जिले के बड़हरवा, तीन पहाड़ और बाकूडी और तलझरी आदि क्षेत्र में पाया जाता है। इसका उपयोग पेंट और डिटर्जेंट और सौंदर्य प्रसाधन, फाउंड्री डीलिंग, कागज उद्योग, खाद तेल को साफ करने के लिए किया जाता है। इन खनिजों के अलावा राज्य में एपेटाइट और स्टेटाइट आदि खनिज भी पाए जाते हैं और कोयोलिन, बेरोराइट्स और सिलिका और सैंड और चाइना क्ले आदि खनिजों में भी यह प्रचुर मात्रा में है। धात्विक अधात्विक खनिजों में भंडारण में झारखंड को भारत का प्रा, प्राकृतिक कोष कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। आगे है ग्रेनाइट के बारे में। झारखंड में काले ग्रेनाइट का छियालीस मिलियन टन मीटर एवं रंगीन ग्रेनाइट का 370 मिलियन घन मीटर सुरक्षित भंडार है। रांची के तुपुदाना, हुंडरू और गुमला के कोलेबीरा, बसिया और बारवा जोड़, लोहरदगा, पलामू के चैनपुर, कोडरमा के डोमचांच और गोड्डा के कमराजोल आदि जगहों पर ग्रेनाइट पाए जाते हैं। आगे है इमलेनाइट के बारे में। यह एक आणविक खनिज है। झारखंड में इसका संचित भंडार लगभग सात दशमलव चार लाख टन है। यह कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग एवं रांची में पाया जाता है। आगे है कोलबेड मीथेन के बारे में। राज्य में मीथेन गैस का भंडार झरिया, बोकारो के कोयला क्षेत्र में पाया जाता है। यहाँ पर कुल तीन सौ उनहत्तर दशमलव छः बिलियन क्यूबिक मीटर गैस के भंडार की उपलब्धता आंकी गई है। सरकार इसके बृहद उत्पादन हेतु प्रयत्नशील है। आगे है फेल्सपार के बारे में। देखिए, यह मैग्नेटाइट और क्वाड क्वार्ट्ज खनिजों के साथ पाए जाने वाले गुलाबी रंग का खनिज है। इसका अपरदन होने से चीनी मिट्टी का निर्माण होता है। झारखंड में यह हजारीबाग, सिंहभूम, रांची एवं संथाल परगना में पाया जाता है। निकेल, भारत में निकेल उड़ीसा के बाद झारखंड में पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। झारखंड का निकेल उत्पादन में कुछ हिस्सा छः प्रतिशत है।
आगे है लिथियम के बारे में। देखिए, कोडरमा और गिरिडीह की अबरक पट्टी में लिथियम तथा दूसरे रेयर अर्थ खनिजों में पाए जाने वाला संभावना है। खान विभाग इन खनिजों की खोज करेगा। इस कार्य के लिए जी एस आई और M M A M D और एम ई सी एल और ये जो है जो भूतत्व निदेशालय का संयुक्त दल बनाया जाएगा। आगे है कोयला के बारे में। देखिए, झारखंड भारत में एक तिहाई कोयले का भंडार रखता है। देश का लगभग तैंतीस दशमलव चार प्रतिशत कोयला इसी राज्य में है, इसलिए यह प्रथम स्थान पर है। राज्य में कुल छः छः सौ बीस दशमलव आठ करोड़ टन कोयले का भंडार है। यह गोंडवाना गोंडवाना की चट्टानों में पाया जाता है। उत्तम श्रेणी का कोकिंग कोल झारखंड में पाया जाता है। यहाँ देश का नब्बे परसेंट कोकिंग कोल मिलता है। कोयला उत्पादन में झारखंड का स्थान देश में चौथा है और राज्य में कोयले के उत्पादन और भंडार दृष्टि से इसे पाँच क्षेत्रों में बांटा गया है, जिसमें कि दामोदर नदी घाटी कोयला क्षेत्र, झरिया, बोकारो, रामगढ़ आदि, बराकर नदी बेसिन कोयला क्षेत्र, हजारीबाग, गिरिडीह, चोप, अजय नदी बेसिन कोयला क्षेत्र, जयंती और सहजोरी और करैया, राजमहल पहाड़ी क्षेत्र, पचवारा और छप्परवीटा और जिलवारी, उत्तर कोयल बेसिन को डाल्टनगंज, अमानत नदी घाटी वाला आदि क्षेत्र। इनमें से दामोदर नदी घाटी क्षेत्र देश में उच्च श्रेणी के कोयला भंडार और उत्पादन में सबसे आगे है। झरिया क्षेत्र में उनचालीस किलोमीटर लंबी और उन्नीस किलोमीटर चौड़े कोयला पट्टी राज्य में आधे से अधिक कोयला का उत्पादन करती है। यहाँ उच्च गुणवत्ता का कोकिंग कोल पाया जाता है। इसकी अधिकता अधिकतम गहराई धरातल से लगभग नौ नौ सौ मीटर है। इस क्षेत्र में कोयले का कोयले की लगभग बीस परतें हैं। बोकारो क्षेत्र में दो भागों में बांटा हुआ है और दोनों का संयुक्त क्षेत्रफल तीन सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर है। यह कोयला पट्टी चौंसठ किलोमीटर लंबी और ग्यारह किलोमीटर चौड़ी है। इसके पूर्व भाग में उनतीस परतें और पश्चिमी भाग में लगभग दस परतें पाई जाती है। इसकी धरातल से गहराई लगभग तीन सौ पाँच मीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे इसके बाद की उत्तरी कर्णपुरा को क्षेत्र में कोयले की पट्टी का क्षेत्रफल चौदह सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर है और यह उत्तर व दक्षिणी दोनों क्षेत्रों में बटा हुआ है। यहाँ कोयले की परतें बयालीस मोटी परत होती है, लेकिन यहाँ पाया जाने वाला कोयला माध्यम श्रेणी का है। कुल कोयला भंडार में अंठावन करोड़ टन आंका गया है, जिसमें कि चवालीस परतें और यहाँ का धरातल क्षेत्र 900 मीटर की गहराई पर पाया जाता है। दक्षिण कर्णपुरा का क्षेत्रफल 1230 वर्ग किलोमीटर है। रामगढ़ क्षेत्र में अंठानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में 20 परतें का कोयला मिलता है। ऊपरी परतों में उत्तम श्रेणी और निचली परतों में निम्न श्रेणी का कोयला मिलता है। कुल भंडार अनुमानतः 105 करोड़ टन है, जो कि 900 मीटर की गहराई पर स्थित है। इस प्रकार दामोदर नदी घाटी क्षेत्र में अड़तीस अड़तीस सौ छियासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में कोयला का विपुल भंडार पाया जाता है। बराकर नदी क्षेत्र में हजारीबाग, गिरिडीह जिलों में कोयला पाया जाता है, जिनमें गिरिडीह के क्षेत्र में चालीस करोड़ टन कोयले का भंडार है। यह उच्च श्रेणी का कोयला है। हजारीबाग में भी लगभग पचास करोड़ टन भंडार आंका गया है। यहाँ बीस परतों में कोयला पाया जाता है। आगे है अजय बेसिन क्षेत्र में क्रमबद्ध रूप से कोयला नहीं मिलता है। यहाँ चालीस करोड़ टन कोयला भंडार है। यहाँ यह स्थान पर दो परत, तीन परत और कहीं कहीं पांच परत भी मिलता है, जो साधारण श्रेणी का होता है। आगे है इसके बाद कि राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में विस्तृत रूप से कोयले भंडार हैं और इसका क्षेत्रफल 520 वर्ग किलोमीटर है। इसका विस्तार उत्तर से लेकर दक्षिण तक है। यहाँ अधिकतम तेरह परतों में कोयला छप्परविटा में मिलता है। हेना, जिलवारी आदि में तीन में से पाँच परतें कोयला पाया जाता है। आगे है उत्तरी कोयल बेसिन में भी 612 वर्ग किलोमीटर में कोयला भंडार उपलब्ध है। यहाँ लगभग 250 करोड़ टन कोयले में कोयले का होना अनुमान है। पलामू जिले के दक्षिण भाग में प्रमुख कोयला क्षेत्र औरंगा, खुटार और डाल्टनगंज है। और तीन परतों में सामान्य श्रेणी का यह कोयला औरंगा क्षेत्र 207 करोड़ टन उपलब्ध है और छुटार में 25 करोड़ टन और डाल्टनगंज में 18 करोड़ टन का कोयला भंडार है। कठौतिया और राजहरा प्रमुख कोयला खान है। धरातल से 300 मीटर की गहराई पर इस कोयले में कहीं भी नमी और राख भी पाई जाती है। इसके स्पष्ट होता है कि झारखंड में कोयला प्रचुर मात्रा में भंडारित है। आंकड़ों के अनुसार 24 अरब टन कोकिंग कोयला, 5 अरब टन अर्ध कोकिंग कोयला और 31 अरब टन गैर कोकिंग कोयले हैं, जो क्रमशः उच्च और मध्य एवं निम्न श्रेणी का है।
इसके आगे है कि अंतिम कोयला आंकड़े 2020-21 के अनुसार झारखंड में ने एक सौ उन्नीस दशमलव दो नौ छः मीट्रिक टन और सोलह दशमलव छियासठ परसेंट कोयला उत्पादन दर्ज किया, जबकि छत्तीसगढ़ राज्य ने बाईस दशमलव एक दो परसेंट उच्चतम कोयला उत्पादन दर्ज किया। देखिए आगे है यूरेनियम के बारे में। आणविक खनिजों में यूरेनियम इस राज्य में धालभूम की सुरंगों से प्राप्त की जाती है। सुरंगों में खानों के एक टन की चट्टानें 250 ग्राम से 1000 ग्राम तक यूरेनियम प्राप्त होता है। जादूगोड़ा, नॉर्वे और कल्या कन्यालुका और केरुआ और डुंगरी और जुर्माडी में यूरेनियम प्राप्ति की का क्षेत्र है। इसमें जादूगोड़ा सबसे अधिक भंडार और उत्पादन वाला क्षेत्र है। थोरियम थोरियोनाइट से नब्बे परसेंट तक मिलता है और एगलानाइट में इसकी अल्प मात्रा तीन प्रतिशत होती है, जबकि मोनोजाइट में यह दस परसेंट तक मिलता है। यह महत्वपूर्ण आणविक खनिज पारसाबाद और ढाबुआडीह और बंसाधरवा और धनबाद जिले के कुछ स्थानों पर पाया जाता है और इनेमेलाइट और रांची के क्षेत्र में पाया जाने वाला खनिज है, जिसका भंडार
सात दशमलव चार लाख टन है। इसके अतिरिक्त मोनोजाइट और बेरिलियम भी राज्य में कोडरमा और हजारीबाग क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन सभी आणविक खनिजों का उपयोग आणविक ऊर्जा, पेट्रोलियम उद्योग और विस्फोटक पदार्थ और साइक्लोन ट्रोन आदि खनि तकनीकी और अनुसंधान क्षेत्रों में होता है। राज्य में बहुमूल्य रत्नों के मिलने की भी पूरी संभावना है। यहाँ गोदेम और पुखराज और टोपाज तो पाई ही जाती हैं, साथ ही हीरो के मिलने के भी संकेत मिले हैं। राज्य सरकार ने इस दिशा में कार्य करना आरंभ कर दिया है और डी बीयर्स कंपनी को चार हज़ार वर्ग किलोमीटर और जिंदल कंपनी को तीन हज़ार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में हीरा खोजने का कार्य सौंपा गया है। आगे है कि राज्य में खनिज उत्खनन एवं बृहद उद्योग है। झारखंड की गैर कृषि आबादी का एक बड़ा भाग इस उद्योग से जुड़ा हुआ है। इससे रोजगार की तो अपार संभावना बनती है, राष्ट्र भी शक्तिशाली होता है। केंद्र और राज्य सरकार ने मिलकर उत्खनन कार्य की गति तीव्र करने के लिए विभिन्न योजनाओं का निर्धारण किया है और खनन उद्योग को विकसित करने के लिए सात मई 2002 को झारखंड राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड ने स्थापना की गई और जे एस एम डी सी द्वारा तुपुदाना रांची के ग्रेनाइट और पॉलिशिंग उद्योग स्थापित किया गया। देखो आगे इसके बाद कि झारखंड ने निवेश नीति को सरल और पारदर्शी बनाकर देशी विदेशी पूंजी निवेशकों को यहाँ के उद्योगों में निवेश हेतु आकर्षित किया है। इसके बावजूद खनिज उत्खनन से बहुत सी समस्या उत्पन्न होती है, जिसकी तरफ सरकारों को ध्यान देना होगा। कोयला उत्खनन में होने वाली दुर्घटनाओं बड़ी जनहानि के कारण बनती है। ठीक है, मेनली यहाँ से उपयोगी ये लाइन नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए राज्य में जिलावार खनिज में भंडार और स्थिति के बारे में। कोयला धनबाद, बोकारो, लातेहार, गिरिडीह, रामगढ़, चतरा, हजारीबाग, पाकुड़, दुमका। लौह अयस्क हेमेटाइट पश्चिम सिंहभूम, एपेटाइट रॉक फॉस्फेट पश्चिम सिंहभूम, कोबाल्ट पूर्वी सिंहभूम, रजत अयस्क रांची पूर्वी सिंहभूम, तांबा अयस्क पूर्वी सिंहभूम, काइनाइट पश्चिम सिंहभूम, सरायकेला खरसावां पूर्वी सिंहभूम, सीसा पलामू, एस्बेस्टस पश्चिम सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और फायर क्ले धनबाद, बोकारो, हजारीबाग, पलामू, गिरिडीह, रामगढ़, क्वार्ट्ज और सिलिका पूर्वी सिंहभूम, दक्षिण पश्चिम सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, दुमका, हजारीबाग, देवघर, पलामू, साहेबगंज और बेंजोनाइट साहेबगंज, बॉक्साइट लोहरदगा, लातेहार, गुमला, गोड्डा, साहेबगंज, चीनी मिट्टी लोहरदगा, रांची, दुमका, साहेबगंज, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिम सिंहभूम और फेलसार दुमका, हजारीबाग, देवघर, गहरा लाल रंग कोडरमा, चतरा। देखिए इसके बाद है आगे मैग्नेटाइट के बारे में, तो मैग्नेटाइट पलामू सिंहभूम और बेराइट के बारे में रांची, पलामू, पूर्वी सिंहभूम और सेलखड़ी के बारे में पश्चिम सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, पलामू, डोलोमाइट पलामू गढ़वा, चूना पत्थर गढ़वा, पलामू, रांची, हजारीबाग, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, क्रोमाइट पश्चिम सिंहभूम, मैग्नाइट मैग्नीज अयस्क पश्चिम सिंहभूम, निकल पूर्वी सिंहभूम, स्वर्ण अयस्क रांची, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिम सिंहभूम, सिमडेगा, पलामू, गेरू पश्चिम सिंहभूम और वर्मी क्लूलाइट कोडरमा, अबरख कोडरमा, गिरिडीह, हजारीबाग, काला ग्रेनाइट दुमका, जामताड़ा, कोडरमा, रांची, सिमडेगा, खूंटी, पलामू, लातेहार, गढ़वा।
और रंगीन ग्रेनाइट भी वहीं पास। देखिए आगे है परिवहन एवं संचार के बारे में। देखिए सड़क परिवहन के बारे में हम लोग सबसे पहले आगे जान लेंगे। <clears throat> राज्य में परिवहन व्यवस्था का आधार सड़क परिवहन, रेल परिवहन एवं वायु परिवहन है। राज्य में अन्य परिवहन साधनों की तुलना में सर्वाधिक विकास सड़क परिवहन का हुआ है। यह राज्य के विकास की रीढ़ है। द्वार से द्वार तक की पहुँच पहुँचे इस अन्य भी यातायात के साधनों से अधिक कारगर बनती है। राज्य में सड़कों की कुल लंबाई बारह हज़ार नौ सौ छत्तीस किलोमीटर है। राज्य में कुल परिवहन का साठ प्रतिशत माल की ढुलाई एवं पचासी प्रतिशत यात्री परिवहन मार्ग के माध्यम से किया जाता है। स्वतंत्रता के बाद राज्य में वाहनों की संख्या 170 गुना की वृद्धि हुई है, जबकि सड़क की लंबाई में आठ गुना की वृद्धि हुई है। राज्य में तीन प्रकार की सड़कें हैं: नेशनल हाईवे जो भारत सरकार नियंत्रण में है, राजकीय राजमार्ग एवं जिला स्तरीय पथ जिसे पीडब्ल्यूडी के नाम से जाना जाता है, राज्य सरकार नियंत्रित करती है इसको। आगे इसके बाद की झारखंड राज्य मार्ग प्राधिकरण के बारे में देखिए, राज्य में राज्य मार्ग के सुदृढ़ीकरण एवं विकास हेतु झारखंड राज्य राजमार्ग प्राधिकार का गठन 2015 में किया गया था। राज्य में झारखंड राज्य का राज्य राजमार्ग नियमावली 2010 को स्वीकृति प्रदान की गई थी। इस प्राधिकार के मुख्य कार्य राजमार्ग एवं राज्य सरकार द्वारा इसमें निहित किए जाए गए हैं और सौंपे गए और अन्य किसी राजमार्ग का विकास, अनुरक्षण और प्रबंधन, पथों के अनुरक्षण एवं उन्नयन हेतु तत्कालीन एवं दीर्घकालीन योजना तैयार करना और संस्थागत साधन व्यवस्था करना और एवं इस प्रयोजन के लिए लोक नीति निजी भागीदारी को प्रोत्साहित करना। राज्य में सड़कों का निर्माण कार्य राज्य राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना तथा राज्य संपोषित योजना के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के प्रधानमंत्री ग्राम सड़क परियोजना क्रमशः राष्ट्रीय राजमार्ग एवं ग्रामीण पथों के निर्माण के कार्य करती है, जिसका व्यय केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाता है। और राष्ट्रीय राजमार्ग का उन्नयन एवं रखरखाव का उत्तर भारत सरकार के पास है और राज्य में इसकी लंबाई तैंतीस सौ छियासठ किलोमीटर है। राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई तैंतीस है, कुल संख्या तैंतीस है। और सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या बीस है, जिसकी कुल लंबाई तीन सौ इक्यानवे दशमलव छः किलोमीटर है। यह कोडरमा, बरही, हजारीबाग, रामगढ़, खूंटी होते हुए चाईबासा तक जाता है। आगे है 2019 के झारखंड में सड़क की स्थिति के आधार पर यहाँ पास सड़क के बारे में दिखाया गया है। देखिए, नेशनल हाईवे चौंतीस सौ किलोमीटर, स्टेट हाईवे बारह सौ इकतीस, मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड अड़तालीस सौ पैंतालीस, other R D R C D roads छियासठ सौ अंठावन, टोटल सोलह हज़ार एक सौ चौंतीस। आगे है सड़क सघनता के बारे में। तो देखिए यहाँ पास total length of road kilometre में दिया गया है। यहाँ पास टोटल भारत का दिया हुआ है, झारखंड का अप्रोक्स में दिया गया है। और road density term in road area के बारे में दिया गया है यहाँ पास, झारखंड के बारे में और एरिया के बारे में, नेशनल रोड और यहाँ पास राजकीय रोड के बारे में। आगे है झारखंड में अवस्थित राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में। तो देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में यहाँ पास टोटल जो है उसकी संख्या दिया गया है और वो कौन कौन से ज़िला में है उसके बारे में डिस्कस किया गया है और उसका जो लंबाई हो कितना किलोमीटर का है वो यहाँ पास डिस्कस किया गया है, ठीक है। जैसे कि 114 के ए, ये जो है ना, आ, ये जो है डुमरी गिरिडीह और मधुपुर स्टेट, और यहाँ पास इतने में 290 किलोमीटर फैला हुआ है। और यहाँ पास नेशनल हाईवे 18 जो है, आ, जो कि यहाँ पास धनबाद, चास और वेस्ट बंगाल इत्यादि पार्ट तक दो हज़ार दो सौ पंद्रह किलोमीटर तक फैला हुआ है। उसी प्रकार से अन्य जो रोड्स हैं उनके जो रोड मैप है, जो कौन कौन ज़िले से होकर गुजरे हैं, ठीक है, कौन कौन स्थान से होकर गुजरे हैं, मेनली यहाँ पास दिखाया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है झारखंड में राजकीय राजमार्ग के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पास ऊपर जो था वो नेशनल हाईवे था, ये जो है वो राजकीय राजमार्ग है। तो देखिए राजकीय राजमार्ग के बारे में आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों रेल परिवहन के बारे में। देखिए राज्य में रेलवे का प्रारंभ अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ, जब धनबाद रेल में रेल लाइन का निर्माण कराया गया। 1907 ईस्वी में पुरुलिया रांची रेल मार्ग की शुरुआत हुई थी। 1911 ईस्वी में रांची लोहरदगा रेल लाइन का निर्माण किया गया था। पुनः 1920 से 30 में के दशक में डाल्टनगंज बड़का खाना एवं गोमोमुरी चांडिल रेल लाइन का निर्माण किया गया था। वर्तमान समय में रेल लाइन की कुल लंबाई 1955 किलोमीटर है तथा पाँच सौ पैंसठ किलोमीटर पर रेल मार्ग बिछाने का काम चल रहा है। राज्य की रेलवे लाइन दो जोन के अंतर्गत आता है। एक होता है ई सी आर यानी कि पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर और एक दक्षिण पश्चिम रेलवे एस ई आर हावड़ा। पूर्व मध्य रेलवे का गठन उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था। झारखंड स्थित धनबाद रेलवे डिवीजन इस जोन में स्थित है। धनबाद रेलवे डिवीजन का गठन पाँच नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे हुआ था। पश्चिम सिंहभूम सॉरी दक्षिण पश्चिम रेलवे के अंतर्गत झारखंड का चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन एवं रांची रेलवे डिवीजन स्थित है। चक्रधरपुर रेलवे डिवीजन में स्थापना इसका जो हुआ था वो चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को में हुआ था। रांची रेलवे डिवीजन का स्थापना एक अप्रैल दो हज़ार तीन ईस्वी को हुआ था। वर्तमान समय में झारखंड में कुल दो सौ बावन रेलवे स्टेशन है, जिनमें कि संतानवे बड़े स्टेशन है। सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन धनबाद है, जहां की सर्वाधिक राजस्व की वसूली होती है। यह नई Delhi Howrah great chord railway line पर स्थित है। झारखंड में जारी नई रेलवे परियोजना के नीचे तालिका यहाँ पास नीचे दिया गया है। ये झारखंड में नई परियोजना रेल वाला जारी किया गया है, ठीक है। रांची बड़का खाना हजारीबाग कोडरमा दो सौ तीन किलोमीटर, इतना जो अनुमानित लागत है वो कोडरमा में इतना दिया गया है। और रांची लोहरदगा टोरी तक विस्तार ये किया गया है एक सौ तेरह किलोमीटर, इसका लागत इतना है। कोडरमा तिलैया चौदह किलोमीटर इतना विस्तार इसका है। कोडरमा गिरिडीह इतना किलोमीटर इतना रुपये इसमें लागत किया गया है, ठीक है। उसी प्रकार से कुछ अन्य यहाँ पर दिए गए थे। आगे इसके बाद वायु परिवहन के बारे में देखिए, राज्य में वायु परिवहन की आधारभूत संरचना का विकास बहुत कम हुआ है। राज्य में एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रांची में बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को अंतर्राष्ट्रीय मानकों के रूप में अनुमानित विकसित किया जा रहा है। यह देश का सत्ताईसवां बड़ा हवाई अड्डा है। इसके लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ एमओयू किया गया है। देवघर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हवाई अड्डे के निर्माण के लिए भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एवं डीआरडीओ के साथ 2013 में समझौता किया गया था। इसके निर्माण पर 350 करोड़ रुपए खर्च अनुमान लगाया गया था। राज्य की उपराजधानी दुमका में व्यावसायिक उड़ान अकादमी के क्रियाशील करने के लिए कार्य किया जा रहा है। दुमका के में पायलट प्रशिक्षण अकादमी का स्थापना निर्माणाधीन है और जमशेदपुर में टाटा स्टील द्वारा अनुमानित हवाई अड्डे के निर्माण के लिए राज्य सरकार के अनुमानित मांग की गई है। वर्तमान समय में राज्य के तीन एयरलाइन सेवा उपलब्ध है। एस वाई, इंडिगो और गो एयर और एयर इंडिया के नाम से भी कार्य कर रही है। ठीक है, इंडिगो की सेवा रांची से दिल्ली, मुंबई, पटना और कोलकाता के लिए सेवा प्रदान की जाती है। गो एयर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, अहमदाबाद, पुणे और श्रीनगर के लिए विमान सेवा उपलब्ध कराती है। और यहाँ पास राज्य में स्थित हवाई अड्डे को और नीचे तालिका में प्रदर्शित किया गया है। ठीक है, देखिए बिरसा मुंडा हवाई अड्डा रांची ये अंतर्राष्ट्रीय है। देवघर हवाई अड्डा रांची देवघर अंतर्राष्ट्रीय है। धनबाद हवाई अड्डा धनबाद घरेलू है। बोकारो हवाई अड्डा बोकारो घरेलू है, भी निजी है। और सोनारी हवाई अड्डा जमशेदपुर घरेलू है। और सिद्धू कान्हू हवाई अड्डा दुमका घरेलू है। मैथन हवाई अड्डा मैथन घरेलू है ये भी। देखिए आगे इसके बाद कि झारखंड में पहली बार विमान 1940 ईस्वी में सोनारी हवाई अड्डा जमशेदपुर में उतारा गया था। पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया में द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटिश कंपनी के द्वारा एक हवाई अड्डे का निर्माण किया गया था, जिसका उद्देश्य जापानी सेना को रोकना था। वर्तमान में यह हवाई अड्डा ऑपरेशनल नहीं है। उन्नीस सौ चौवालीस पैंतालीस में नावाडीह में एयर पट्टी का निर्माण ब्रिटिश सरकार द्वारा और अरुणा अभियान के द्वारा किया गया था। <clears throat> धनबाद हवाई अड्डे में 1980 से लेकर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी तक पटना, कलकत्ता, रांची हेतु वायुदूत अपनी सेवा प्रदान करती थी, जो उन्नीस सौ सतासी के बाद बंद हो गई। आगे है संचार व्यवस्था के बारे में। देखिए, आधारभूत संरचना संरचना के क्षेत्र में संचार सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है। राज्य प्रशासन के संचार व्यवस्था के महत्व को देखते हुए इसे सुदृढ़ करने के लिए कई कदम उठाए गए हैं। झारखंड स्टेट डाटा सेंटर, इसका निर्माण त्रिस्तरीय संरचनात्मक एवं क्लाउड आधारित है, क्लाउड आधारित है। राज्य में स्टेट डाटा सेंटर एक अगस्त 2016 को से कार्यरत है तथा इसके संचालन का दायित्व मेमर्स ऑरेंज को सौंपा गया है। इसके संचालन की देखरेख एनआईसी द्वारा गठित दल द्वारा किया जाता है, जबकि ऑडिट का कार्य डेलोट डोइट द्वारा किया जाता है। ई प्रो ई प्रोक्योरमेंट राज्य में विभिन्न प्रकार की अनियमितताओं की प्रक्रिया को प्रदर्शित करने के लिए पाँच लाख एवं इससे ऊपर की निविदाओं के लिए वर्तमान में उनचालीस विभागों द्वारा ई प्रोक्योरमेंट की व्यवस्था अपनाई गई है। आगे है एस एस डी जी। राज्य सरकार द्वारा भारत सरकार की सहायता से इस परियोजना की शुरुआत की गई है। इसमें आम नागरिकों की सुविधा के लिए दस्तावेजों को अपलोड किया गया है। आठ प्रकार से ई फॉर्म्स के इसमें शामिल किया गया है। आगे है ई डिस्ट्रिक्ट के बारे में। झार सेवा पोर्टल के अंतर्गत ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना को राज्य में लागू किया गया है, जिसमें इसमें चौवन सेवाएं शामिल हैं। राज्य में तेईस जिलों में इस योजना के तहत जाति, आय, आवासीय एवं जन्म मृत्यु आदि प्रमाण पत्र बनाना कार्य किया जा रहा है। इसके लिए हेल्प डेस्क के स्थापना जिला स्तर एवं रांची केंद्र स्तर पर किया गया है। आगे है ई मुलाकात। यातायात में लागत, ई ईंधन व्यय शुल्क इत्यादि में व्यय कम करने के लिए ई मुलाकात की प्रणाली विकसित की गई है। इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की जाती है। आगे है आगे है इसके बाद की कॉमन सर्विस सेंटर के बारे में। तो राज्य में छियालीस सौ साठ ग्रामीण क्षेत्र एवं दो सौ तैंतीस शहरी क्षेत्र में कॉमन सर्विस सेंटर स्थापना किया गया है। राज्य में पैंतालीस सौ बासठ ग्राम पंचायत पंचायतों में एक प्रज्ञा केंद्र स्थापित एवं संचालित किए जा रहे हैं। झारनेट सरकार द्वारा Jharkhand state wide area network की स्थापना दो हज़ार पाँच छः में किया गया है। वर्तमान में झारनेट से सभी जिला मुख्यालय सैंतीस अनुमंडल और दो सौ चौदह प्रखंडों में कनेक्टिविटी उपलब्ध कराई गई है। कार्य एवं लेखा प्रबंधन सूचना प्रणाली के बारे में राज्य सरकार के सभी विभागों में कार्य एवं लेखा प्रबंधन सूचना प्रणाली का उपयोग किया जा रहा है। इससे संबंधित सभी विभागों के पदाधिकारियों, कर्मचारियों को इस सॉफ्टवेयर के बारे में प्रशिक्षण दिया गया है। ठीक है, और आगे है भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान। झारखंड राज्य में केंद्र सरकार के सहयोग से निजी सार्वजनिक भागीदारी में आईआईटी की स्थापना हेतु मानव संसाधन विकास विभाग भारत सरकार ने स्वीकृति प्रदान की है। कर अस्थायी रूप पर मेंटर इंस्टीट्यूट एनआईटी जमशेदपुर को सत्र दो हज़ार सोलह सत्रह से दो branch electronic and communication engineering एवं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की पढ़ाई प्रारंभ कर दी गई है। कांके प्रखंड के अंतर्गत सांगा गांव में आईआईटी रांची की अस्थायी परिषद कुल चार दशमलव छः चार एकड़ भूमि पर बनाई जा रही है, जिसमें कि इतने प्रकार के जो व्यवस्था है वो दिया गया है। आगे है software technology park of India. ठीक है, झारखंड राज्य में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री को उत्कृष्ट स्तर आधारभूत संरचना प्रदान करने के लिए इस पार्क की स्थापना किया जा रहा है। इसके उद्देश्यों को पूरा करने हेतु जमशेदपुर <clears throat> एवं सिंदरी में software technology park of India का निर्माण किया जा रहा है, प्रारंभ हो गया है। इस कार्य के लिए जिम्फ्रा को कंसल्टेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। आगे है पेमेंट गेटवे के बारे में। झारखंड सरकार द्वारा नागरिकों को सुगम, संवेदनशील और पारदर्शिता एवं कठिनाई रहित सेवा उपलब्ध कराने के लिए ऑनलाइन भुगतान की व्यवस्था दो हज़ार तेरह से की गई है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि नागरिक अपना कर शुल्क अथवा सेवाओं के लिए अपेक्षित भुगतान भी घर बैठे अथवा निकटतम प्रज्ञा केंद्रों में इत्यादि माध्यम से कर पाएँ। पेमेंट गेटवे के माध्यम से सुविधा घर के निकट उपलब्ध होगी। साथ ही यह सुविधा किसी भी दिन किसी भी समय उपलब्ध हो जाएगी। ऑनलाइन भुगतान करके निम्नलिखित विकल्प होते हैं: नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड्स और क्रेडिट कार्ड्स। पेमेंट गेटवे से resident department, commercial tax department और ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और एग्जाम बोर्ड डिपार्टमेंट और झारखंड जेनरिक पोर्टल और mines department, urban department, Ranchi नगर निगम और जैप IT और पर्यटन विभाग इत्यादि को जोड़ दिया गया है। आगे है इसके बाद कि रांची सिटी वाईफाई। देखिए, इस परियोजना के तहत रांची शहर में वाईफाई की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। भारत सरकार के डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत सूचना प्रौद्योगिकी ई सर ई गवर्नेंस विभाग झारखंड सरकार द्वारा रांची सिटी को वाईफाई सिटी बनाने के लिए निर्णय लिया गया है। इसके लिए वित्तीय वर्ष सत्रह अठारह में दो सौ लाख रुपए का प्रस्तावित किए गए थे। भारत नेट, यह परियोजना प्रथम चरण में B A B B N L ठीक है, बी एस एन एल द्वारा झारखंड के सात जिलों में रांची, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, बोकारो, देवघर, साहिबगंज शुरू किया जा चुका है। भारत में परियोजना के क्रियान्वयन हेतु special purpose vehicle Jharkhand communication network limited का गठन किया जा रहा है। ई ऑफिस, झारखंड सरकार के ऑफिस को पेपरलेस करने की दिशा में आगे बढ़ चुकी है। इस निर्मित में ई ऑफिस का वेब एप्लीकेशन झारखंड के सरकार विभागों के कार्य कार्यों के अनुरूप कस्टमाइज कर विकसित किया गया है। इस परियोजना हेतु मुख्य प्रौद्योगिकी ई गवर्नेंस विभाग, नोडल विभाग तथा अन्य जैप I D इतने इम्प्लीमेंटिंग एनर्जी जिसमें कि M S P W C का चयन निविदा के माध्यम से सिस्टम इंटीग्रेटेड के रूप में किया गया है। ठीक है, ई ऑफिस वेब एप्लीकेशन को प्रारंभ चरण में चार विभागों एवं जिला मुख्यालय रांची में शुरू किया गया है। इस नियमित संचिकाओं को डिजिटाइजेशन का कार्य पूरा कर लिया गया है। आगे है सूचना प्रौद्योगिकी विभाग से संबंधित संस्थान के बारे में। आगे है जैप I T. देखिए, भारत सरकार के विभिन्न महत्वपूर्ण ई गवर्नेंस परियोजनाओं के क्रियान्वयन हेतु राज्य सरकार ने एक स्वायत्तता संस्थान के रूप में सूचना प्रौद्योगिकी एवं ई गवर्नेंस विभाग के अधीन जैप I T, ठीक है, यानी कि Jharkhand agency for promotion of informational technology का गठन किया गया है। जैप I T सूचना प्रौद्योगिकी एवं ई गवर्नेंस विभाग के अंतर्गत एक विलंबित संस्था है। इसका गठन तेईस तीन दो हज़ार चार को किया गया था तथा सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट अठारह सौ साठ के अंतर्गत निबंधित है। इसका कार्य सूचना प्रौद्योगिकी से विभिन्न प्रक्रिया का सरलीकरण करना एवं प्रशासनिक क्षेत्रों में ई गवर्नेंस लागू करना है। इसके द्वारा राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में कंप्यूटरीकरण के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की सेवाएं विस्तृत क्रियान्वयन की जा रही है, जैसे झारनेट, जैसे ई प्रोग्रामेंट, जैसे ई मुलाकात, ई निबंध इत्यादि। ठीक है, देखिए आगे इसके बाद की झारखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र J S A C, Jharkhand अंतरिक्ष उपयोग केंद्र रांची की स्थापना वर्ष दो हज़ार तीन के सूचना प्रौद्योगिकी एवं ई गवर्नेंस विभाग झारखंड सरकार के अंतर्गत इसरो भारत सरकार के सहयोग से की गई थी। केंद्र सरकार के मुख्य उद्देश्य निम्न दिया गया है। अंत, अंतरिक्ष तकनीकी की सहायता संपूर्ण राज्य से के प्राकृतिक संसाधनों का आंकलन एवं मानचित्रीकरण करना। और आगे है कि अंतरिक्ष तकनीकी के उपयोग से क्षेत्र में सुदूर संवेदनशील भौगोलिक सूचना तंत्र, भूमंडलीय स्थानीकरण तंत्र और उपग्रह संपर्क के सहारे राज्य के लिए नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करना। और आगे इसमें कि रिपोर्ट सेंसिंग द्वारा जीआईएस प्रणाली का उपयोग करते हुए लगभग पचासी थीमेटिक लेयर विकसित की है, जिसका उपयोग विभिन्न विभागों द्वारा प्राकृतिक संसाधनों के संबंध में योजना हेतु किया जा रहा है। तीसरा है कि राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के बारे में। झारखंड राज्य की स्थापना के बाद राज्य मुख्यालय एवं 22 जिलों में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र लगा, लगातार महत्वपूर्ण सेवाएं देता आ रहा है। प्रारंभ में मंत्रालयों, सचिवालयों एवं विधानसभाओं एवं राज राजधानी अवस्थित सभी प्रमुख भवनों में नेटवर्किंग इंटरनेट की सुविधा सभी जिलों, सभी माननीय मंत्रियों एवं सभी सचिव के कक्ष में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के नेटवर्क एवं राज्य के अधिकृत वेबसाइट के निर्माण इसका उल्लेखनीय योगदान रहा है। एनआईसी ने के राज्य मुख्यालय नेपाल हाउस में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग स्टूडियो सुरक्षा के मानकों पर आधारित आधुनिक डाटा सेंटर स्थापना एवं जिला स्तर के चौंतीस एम बी पर सेकेंड गति तक की तीव्र नेटवर्क संरचना की विकास से, से भी राज्य की सूचना तकनीकी की संरचना सुदृढ़ किया गया है। कालांतर में इस संस्था के द्वारा ट्रेजरी कंप्यूटरीकरण, जिला परिवहन कार्यालय में निबंधन एवं लाइसेंसों का कंप्यूटरीकरण, वैट कंप्यूटरीकरण इत्यादि का विकास किया गया है। तो दोस्तों मिलते हैं झारखंड के अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।